कि एक तो यह प्रस्न हो गया एक यह प्रस्न है कि पांच बटा साथ वाद दुई बटा तीन में कौन बड़ा है यह आप बताईए तब हम आगे पढ़ाएंगे लेकिन कम से कम आपको कुछ तो आना चाहिए ना बैया कुछ तो आना चाहिए ना सपना राठोर चुल्बुले डिपा कुमारी दीपक कुमार अनु सुकला मोहित् शुहानी कुमारी सोनी देवि सत्यम शुस्ट मनोज मन्जु तिवारी और मोनिका सिंग सरोज कुमार मोहित खन्ना अमित्सब का कमेंट आ रहा है कुछ लोगों के नाम नहीं bol पा रहे हैं उनका भी कमेंट आ रहा है चलि पढ़िएगा एक गंटे चलिए ठीक है हाँ तो अब तक क्या-क्या पढ़ लिया भिन्न के बारे में पढ़ लिया देखते हैं क्या-क्या टॉपिक है इसमें जो आगे पढ़ना है चैप्टर तीन चल रहा था यह लगवा खतम हो गया है हाँ आज दसमलो भिन्न पढ़ना है न दसमलो भिन्न पढ़ना है और एक परकार से हमें बोर्ड मास रूल सुरू करना है ठीक है यदि भिन्न का हर दस या दस की कोई घात हो तो उसे दसमलो में लिखा जाए तो वह दसमलो भिन्न कालाती है सुहानी ठीक है बहुत अच्छा भाई सुहानी बेरी गुड आईए इधर आईए यहां से देखिए को कुष्चन नहीं टॉपिक क्या है इधर साइड भी दिख रहा मुझे लग रहा है तो टॉपिक है आज हमारा सबसे पह दसमलो भिन्न जिसे इंगलिस में बोलते हैं डेस्मल फ्रेक्शन चलिए इनका लसीम की बात करें देखिए मैं एक मिनट के लिए बता देता हूं मैंने पढ़ाया है पिछली का लाफ नहीं देखा देख लीजिएगा पहले आप पंदरा और तीन का लसीम निकालेंगे यान अन्स का LCM ठीक है अपान हर का HCF यह सूत्र होता है हर में 27 और 8 है इन दोनों का HCF करोगे ठीक है डंगे बढ़ें कोई दिक्कत नहीं चलो तो हाँ इन दोनों में अगर बढ़े की बात करें देखो भई आगर साथ में इसमें भाग करोगे आपको पता है कि 0.7 something आएगा पॉइंट तीन से भाग करोगे छे लग भग तो पांच बटा साथ बढ़ा है क्या है पांच बटा साथ बढ़ा है नेहा बर्मा जी बिलकुल आपका कमेंट आ रहा है ठीक है बहुत अच्छे बेरे गुड कोई दिक्कत नहीं आगे बढ़ते हैं हम सब चका चक फटा फट मतलब सब को ठीक ठाक है एकदम मस्त ना आईए दसमलो भिन्न के बारे में बात करते हैं देखिए साथियों वो भिन्न ऐसी फ्रेक्शन जिसका हर दस हो या फिर दस के घात के रूप में हो वो दसमलो भिन्न का लाती है ऐसी भिन्न जिसका हर यानि देनूमिनेटर तेन हो या फिर टेन का मल्टीपल हो वो दसमलो भिन का लाती है जैसे कोई उदाहरण बताएगा क्या आप में से देखिए दसमलो भिन इनका उदाहरण जैसे माल लेते हैं साथ बटा दस कोई और बताएगा अमित गुंजन अच्छा आपका नाम गुंजन है अमित मेरे हस्बेंड का नाम है यहाँ पे ज़्यादा डीटियल की जरूरत नहीं है सिर्फ कलास बेखिए चलिए यह हो गया जैसे 81 अपान अगर हंड्रेड लिखा तो ये भी क्या है दसमलो भिन है । मतलब की दस के रूप में हर होना चिहिया जैसे इसको अगर मैं थोड़ा explain करूँ तो इसे हम दस गुड़ा दस लिख सकते हैं समझ गये तो ये भी क्या है दसमलो भिन भिन ये भी क्या है दसंबलों भीन है लेकिन अगर मैं बोलता कि यह यह एटी वना पान-99 है यह फिर दसंबलों भीन उस तरह के नहीं हुई आया समझ में सभी को समझ में आया ना भाई कलास को लाइक करते जाओ बाबू फटाफट फटाफट लाइक करते जाओ देर ना करो कहना ना पड़े कहना ना पड़े बिल्कुल भी तुछ जादा अच्छी बात है आगे बढ़ें चलिए बीना रुके आगे बढ़ते हैं हां तो क्या हो रहा था दसमलो भिन इसमें ज्यादा कुछ है ही नहीं लेकिन आप कहोगे कौन दसमलो भिन है मतलब यह उसी का फार्म है आप इसे आगे करके ऐसे कर सकतो यह फाइनल में 0.7 बनाएगा इसे आप लिख सकते हो 0.81 तो यही क्या है दसमलो भिनने है ठीक है यह क्या है जो दसमलो में आये वो दसमलो भिनने है अब हमें जो पढ़ना है इसमें इसके बाद में मुख्य वो है बोर्ड मास का रूल क्या है बोर्ड मास रूल बोर्ड मास रूल इनमें से अधिकांस को बताये कि हाँ आपको बोर्ड मास रूल मालूम है मालूम है ना भाईया हम चलिए आईये अब जो टॉपिक है वो क्या है आप बोर्ड मास रूल जिसे हिंदी में कोश्ठक बोलते हैं हिंदी बड़ी कठीन है हम पूजा कत्स है आपको पता है ठीक है बहुत अच्छा के कहने का यह मतलब है जैसे किसी संख्या की घात वगयरा मतलब देखो जैसे यक्स या अंडरूट यक्स आदी मतलब ऐसा कुछ अगर आता है तो वह अधर में या फिर इसके अंतरगत ओके आएगा समझते जाईएगा थोड़ा डीटियल में हम लोग आगे बढ़ेंगे ठीक है वाटसअप या दो नहीं रहा गया आपसे भी चलिए पढ़ लीजिए ठीक है कि बफरिंग कर रहा है क्या है कि इंटरनेट नहीं चल रहा है ठीक है तो आगे बढ़ते हैं डी का मतलब डिवीजन यहां पर थोड़ा गड़बड है यह सकेते में समधियान हो रहा है जगा नहीं हो रही है इसको मैं ऐसे लिखूं तो ज्यादा बेहतर रहेगा क्यों भाईया गड़बड हो रहा है इस जगा पर इसको सीधा फिधा लिखना पड़ेगा देखिया इधर समझिये इसको हमें सीधा सीधा लिखना है इसमें जगा नहीं इतना हो नहीं पाएगा यह मैंने थोड़ा लिखने में गड़बड किया इसे ऐसे लिखेंगे तो ज थार्टीन का वर्ग क्या होगा तेरा का देखिए हम बोर्ड मास का फुल फार्म के बारे में बात करेंगे सबसे पहले ऐसे बी ओ डी एम ए एस बोर्ड मास इतना ही तो होता है बी मतलब ब्रेकट यानि कोश्ठक लिख लिजी आप लोग बस मैं तुरंट समझाने चल रहा हूँ अदर और आफ और इसको और भी बहुत अलग अलग नाम से जानते हैं आडर भी बोलते हैं इसको समझने के लिए और आगे बढ़ेंगे तो आप समझ जाएंगे जैसे कोई भी गिंती रूट में लिखी है या घात के रूप में लिखी है या वर्गमूल में मतलब वही जैसे मैंने अंडर रूट बोला या घंमूल में लिखी है तो वो इसके अंतरगत आएगी अदर या आडर वाले में ठीक है अभी जब question होने लगेंगे न तो यह सब clear हो जाएंगे समझते जाएए जैसे x का square और under root x और x का power on a point 2 आदी मतलब यह एक standard form दिखा रहे हैं D का मतलब division division मतलब भाग m का मतलब multiple यानी गुड़ा addition यानी जोड और subtraction यानी घटाना देखो मैंने subtraction लिखा है spelling नहीं समझ में आ रही होगी तो कवो मैं फिर से लिख दूँ अनीशा कंप्यूटर एस्टरडी ब्रेकट अधर डिवीजन मल्टीपल सब्स्ट्रक्शन ठीक है बहुत अच्छी बात है यह क्या है सब्स्ट्रक्शन उतना आप समझ जाएंगे इतने समझदार हैं कोई छोटा बच्चा तो है नहीं आप लोग अभी तो कहानी शुरू नहीं हुई अभी तो यह सिर्फ ट्रेलर था अभी तो इसकी पूरी मूवी शुरू होगी और देखते जाईएगा बिल्कुल दिल लगा के हाँ हाँ एक चीज मैं यह बोल रहा था कि भाईया देखो इसके लिए आपको वर्ग और घन याद होना चाहिए यह बताइए आप लोग इमांदारी से बिल्कुल दिल से बताइए कि 20 का घन कितना होगा कि इमांदारी से बताना कोई भी मोबाइल में नहीं करेगा 20 का घन कितना होगा कम से कम 30 तक आपको वर्ग और घन तो आना चाहिए बताइए जल्दी बताइए फटापट देखते हैं सबसे पहले कौन बताएगा फिर हम लोग शुरू करते हैं अभी कलास शुरू नहीं हुई अभी तो इंट्रोडक्शन हो रहा है चले आगे चलो ठीक है अमित गुंजन भाई एकदम फूल एचडी दिख रहा है बहुत अच्छा मैं खुद देख रहा हूं अभी यह मत कहो कि नहीं दिख रहा है जिनका इंटरनेट नहीं चल रहा सही वह अपना इंटरनेट सही कर लें हमारी तरफ से पूरा एचडी में दिख रहा है मस्त दिख रहा है सबसे पहला जबाब काजल गुपता काया है और काजल के अलावा किसी का उत्तर नहीं आ इतना देर तक पर अभी संकर गुपता यह भी बता रहे हैं ठीक है हम अचा सीधा लिखें चलिए तो अब हम कोश्चन पर चलते हैं इधर इतनी जगा बहुत है हाँ ठीक है इसी में चोटे-चोटे कोश्चन करेंगी सबसे पहले एकदम नंधे-नंधे से प्यारे-प्यारे से चलिए तो भाईया इसमें ज्यादा कोश्चन तो दिया गया नहीं है कुछ लेकिन इन्होंने मुझे अरजात दिया जरूर बोर्ड मास रूल में चलो लाओ एकदम छोटे-छोटे कोश्चन पहले करेंगे जिससे आपको समझ में आए और थोड़ा-थोड़ा आपका मोटिवेसन जो लेवल हने वो बढ़ता जाए आईये चलिए पहला कुश्चन है जैसे 144 डिबाइड बाइड बाइड ट्वेल इंटू 5 प्लस 7 इसको आप लोग हल करेंगे तो कितना अंसर आएगा जरा सोचिए और बताइए जल्दी करिए दिख तो राए ना भाई दिख तो राना क्ल यह थोड़ा गंदा चल रहा है ना जब तक चलता है रगड़ घसर के लिख देता हूं क्योंकि स्याही बहुत नहींगी इसमें देखिए आईये इधर आईये ब्रेकट सबसे पहले इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि इसी सीरीयल में इस तरह के कुष्चन को हल करते हैं यानि अगर Koji अगर कोई भी बोड़ मार्श रूल का कुष्चन है मतलब इस पर अधारित अर उसमें ब्रेकट भी लगा और इसक्वायर वर्गमूल इस तरह से भी है भाग का भी चिन है गुड़ा का भी है जोड का भी है कहने का मतलब एक ऐसा कोईश्चन होता जिसमें धेर सारे चिन और ब्रेकट सामिल होते हैं ठीक है ब्रेकट चार प्रकार के होते हैं देखिए इसको भी पहले देख लीजिए तब कोईश्चन पर चलते हैं भाईया यह है बढ़का ब्रेकट यह क्या है बढ़का ब्रेकट समझते चलना यह मजल का ब्रेकट है यह कौन सा है मजल का और यह रेखा कोश्ठक है तो यह कोश्ठक क्या होते हैं चार प्रकार के होते हैं सबसे पहले उल्टा साइड से हल करना सुरू करते हैं अगर कहीं यह चारो कोश्ठक हैं तो सबसे पहले रेखा कोष्टक को हल करते हैं फिर छुटके को फिर मजलके को फिर बढ़के को ऐसे सीरियल से हल करते हैं क्या इसमें कोई कोष्टक है नहीं है यानि हम पहला बिल्कुल साफ साफ छोड़ सकते हैं ब्रेकट है ही नहीं क्या इसमें अदर या आफ या आडर वाले कोई element है इसक्वायर में वर्गमूल में आदी कुछ है उल्टा पुल्टा नहीं है सब सीधा साधा है तो इसका जबाब जो सबसे पहले दिया वह कौन है बहुत से बच्चों ने जबाब दे दिया है जैसे कि 67 जैस धेंगे ने बताया है सपना राठ और प्रीतम ठीक है तो भाईया सबसे पहले हम सुरू करेंगे दिवीजन से क्योंकि यहां भाग का चिन भी है गुड़ा का भी है जोड़ का भी है तो सबसे पहले भाग करेंगे तो 144 में 12 का भाग करोगे तो 12 आएगा उसके बाद जो जैसे हैं वैसे लिखतेंगे यह उसमें कोई बदलाव नहीं करते हैं ध्यान रखना इस बात का गौर फर्माना आईये दूसरे स्टेप पर क्या है देखिए यहां पर सिर्फ गुड़ा का चिन है और जोड़ का चिन है तो हम गुड़ा करेंगे उसके बाद जोड़ना देखो नीचे है जोड़ना समझते जाओ सबसे पहले ब्रेकट फिर अधर फिर डिवीजन फिर तो यह बारा पंचे साथ और यह धन साथ फाइनल में 60 से बनाया कितना आसान है ना बहुत आसान है ना सभी साथी फटा फट लाइक कर दो इसी बात पर फिर अन्नु सुकला नहीं समझ में आया का आया ना आयए दूसरा जिनको नहीं आया बिलकुल निराफ नहीं होना है इफिलिये तुम्हें एकदम छोटा से बता रहा हूँ एकदम छोटा कॉश्चन देखिए मैंने ब्रेकट और एकट इसमें नहीं लिया एकदम छोटा से आयो अगला देखिए भाई कलास को पूरा इंड तक देखना मैं बार-बार बोल रहा हूं अगर समझना है तो कलास छोड़के नहीं जाना है और जाना है तो फिर समझना नहीं है दोनों में एक कई मिलेगा न आईये 5 गुडे 9 डिवाइड बाइ 3 माइनस का 2 और प्लस का 1 चलो बताओ भया बताओ बताओ इसमें मैंने इसको भीकर देखते हैं सबसे पहले इसका जबाप कौन बताता है इसमें थोड़ा अपडेट हुआ है कंप्यूटर एस्टडी बताइए चरह ट्राइए आईये मैं बताता हूं ध्यान दीजिए यह बहुत ही सिंपल सा है बीटीसी वाले स्टूडेंट हैं बच्चे नहीं है इसमें आधिकतर तो बच्चे वाले हो जाते हैं फिर भी वो बच्चे ही कह जाते हैं आईये फिलहाल जो भी है यह question जो है वो बच्चों वाला ही है एकदम छोटा सा है क्योंकि आपके syllabus में है इफले हमें पढ़ाना पड़ रहा है देखिए सबसे पहले break-up आता है इस त्रीज में break-up के बाद आदर यह division फिर multiple edition subtraction तो इसमें सनियों को आपके ब्रेकट है अगर इसमें break-up है तो पहले भाग नहीं करेंगे पहले हम डारेक्ट ब्रेकट तक पहुंचेंगे तो ब्रेकट यहां है इसके पहले जो जैसे है उनको उसी तरह से इज्जत के साथ लिख देंगे यह जो जैसे है उनको वैसे लिख देंगे और अब देखिए माइनस लग गया ब्रेकट के पास तक हम लोग पहुंच चुके हैं यह दोनों जूड जाएगा अंदर में तो तीन हो जाएगा ब्रेकट वाला काम खतम अब यहां भाग का चिन है गुड़ा का है घटाना का है तो भाईया सबसे पहले अब इसमें भाग गुड़ा तब जोड़ना तब घटाना जोड़ना इसमें है नहीं कहीं तो इसको तो निकाल देंगे डिवीजन मल्टीपल सब्स्ट्रेक्शन है सबसे पहले भाग करेंगे तो पांच ऐसे रहेगा गुड़ा का चिन ऐसे रहेगा नो में तीन का भाग करेंगे तो तीन आ और यह माइनस कर तीन ऐसे रहेगा अब गुड़ा करेंगे पांतियाई 15 माइनस तीन फाइनल में बारा आएगा यह होता इसकी स्रीज समझना बड़ी बात होती है ठीक है कैसे कैसे करना है आपको यह सिक्वेंस समझ के चलना है एक बात मैं आपको और याद दिला दूँ यह क अगर आप सातों दिन देखना चाहते हैं तो पीबीर स्टडी अपलीकेशन डाउनलोड करें और पीबीर स्टडी एप में आप हमें सातों दिन देख सकते हैं मिटाएं जल्दी करिए वीडियो रोंग करके लिख लीजिए समझने की कोशिज करिए आप भले मत लिखिए कुछ लोग छापने के चक्कर में ना वो समझते ही नहीं है भाई यह चापो ना आप समझ लीजिए मैं बहुत सारे प्रसंद करवाऊंगा आपका EC में पुरा ब्यास हो जाएगा डॉन ट्वरी की अच्छा एक ठेवर बता दीजी हमें यह बताईए 576 का वर्गमूल क्या ह होगा सबसे पहले जो बताएगा हम जान जाएंगी वो पढ़ने वाला है बाई 576 का वर्गमूल क्या होगा यह चोटी-चोटी चीजें आपके जुबान पर रहनी चाहिए है समझ रहो ना जिसे आदमी जुबान पर हमें साथ थुक रहता है कभी भी थुक सकता है समझ रहो देखो कहो कि गंदी बात बोल दिए वैसे मतलब जैसे कोई पूछे फट से आप बताओ समझ में आ रहा है ठीक है आईए तो सबसे पहला जो जबाब है सपना जी का आया है सपना राठोर जी बहुत अच्छे बाकि सब लोग सो रहे हैं मुह में दही जमाये बैठे हैं बोलने में भी मुसीबत है तो कुश्चन कर रहे हैं बोड मास रूल के आईए कुछ और भी कि अर्टू प्लस थ्री समझते जाना अब कहानी आगे धीरे धीरे बढ़ रही है हां शुरू हो रही है धीरे धीरे चलिए इनका अंसर कितना आएगा जरा सोच के बताईए दिखतुरा सभी को एकदम मस्त दिख रहा है कोई दिक्कत नहीं सुभमतिवारी ग्यारा सो बाव नहीं है इतना ससुरा पुरन का वीडियो नहीं ठके ले जा रहा है यह कोई आटा चावल दाल पिसान मिला के खाद पदार्थ नहीं बनाया जाता कि बन जाता है वीडियो बनाने के लिए भी यहां आके सारी एक्टिंग करनी पड़ती ठंडी में तो यह मत समझा करिए कि व लिकिन इसमें ब्रेकट दो तरह का लगा है एक बड़ा वाला लगा है और एक छुटका वाला लगा है तो हल करने का जो रूल होता इसमें अभी मैंने बताया कि अगर चारों कोश्ठक लगे हैं तो सबसे पहले हम यह कोश्ठक हल करेंगे फिर यह करते हैं फिर यह करते हैं सजिए कि इसमें का कोश्टा कहलें यह isn'tंग की बोलो है न दूसरा है और चौ्था है तो सब चुकला जी का अंसर 10 आ चुका है ठीक है तो सबसे पहले हम छोटका कोश्टा खल करेंगे वहां तक इसको चुप चाप ऐसे लिखते जाएंगे बारा गुड़ा पांच डिवाइड वाई यह तीन दो यह पांच हो जाएगा माइनस का दो ब्रेकट बंद निचे दिख रहा सबको कोई दिक्कत नहीं देखे कोश्टा खल करने का मतलब है कि इसके अंदर सब है तो इसी के अंदर हल करेंगे जैसे घर में हो तुचाह लड़ो जगड़ो खाओ पीओ जो मर जीवो करो पडोसी से जादा मतलब नहीं है अपने घर की बात अपने घर में ही रहे चलिए देखिए वैसे इसमें कुछ करेंगे भाग का चिन है इसमें गुड़ा का भी है जोड़ना नहीं है घटाना है तो सबसे पहले भाग करेंगे तो बारा और गुड़ा ऐसे लगा के लिख देंगे पांच को पांच से भाग करेंगे वन आएगा माइनस का दो अब सबसे पहले गुड़ा करेंगे तो टेल हो जायागा माइनस का दो भाईया हो माइनस का दो फालाने समझ गए ना दस आयेगा कितना आयेगा दस प्रीती परजापती आरा समझ में सुभम रवी संकर दस आया ना अब बताइए आप लोग समझ रहें कि नहीं समझ रहें ना तो यह बताईए कलसवा को लाइक काय नहीं कर रहें उसके लिए कुछ और मिन्नत मांगनी पड़ेगी का जल्दी फटा फट जितने हमारे साथ ही जुड़े हैं वो कलास को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे फ्री पड़ सकें यह बताना पड़ता बीच बीच में जल्दी करें नहीं तो आप भूल जाते हैं नहीं समझ में आए बताईए एक बार नहीं हजार बार बताईए मैं बताऊंगा जितनी बार कहोगे मैं उतनी बार बताऊंगा बताने के लिए तो खड़ा हूं नहीं चलिए आगे बढ़िए तो मुझे उमीद है कि आप लोग कर ले जाएंगे लेकिन एक चीज ध्यान दीजिए मैं जितने कोईश्चन करवा रहा हूं न यह सब अलग-अलग हैं अपने में सब अलग-अलग हैं ठीक है इसी तरह के बहुत सारे प्रसन आते हैं धेर सारे आते हैं को अगर मैं कोईश्चन बनाऊं तो बहुत टाइम लग जाएगा मुझे लगता है कि कल या तो बोट मास रूल के ढहर सारे कोईश्चन करवा दिये जाएंगे आज हम आगे कुछ देख लेते हैं ठीक है बोर्ड मास रूल के बहुत सारे कुश्चन हम कल करवा देंगे आपको अभ्यास प्रस्न में आज आगे टॉपिक देख लें सही रहेगा न कि कुछ और करवा दें ऐसे आएए कुछ और देख लेजें छोटे-छोटे कल बड़े कुश्चन भी कुछ करवाएंगे क्योंकि कुश्चन बनाना पड़ता है अगर डारेक्टली हम ऐसे बना देंगे न तो कुश्चन हल नहीं होगा गडबड़ाई जायेगा तो आप लोग फंसे रहेंगे उसी में 169 डिवाइड भाई 1313 और प्लस टू प्लस वन और माइनस तीन गुड़ा पांच और यह अप ऐसे लगा है भाई यह देखो अब यह मुसीबत कहां से आई इसको हल करेंगे तो कितना आंसर आएगा सपना राठोर जी मैथमेटिक्स है यह कोई हिंदी नहीं हिंदी में पीडियाफ वगरा मिल जाती है इसमें समझ में नहीं आएगा मैथमेटिक्स में आपको सिर्फ और सिर्फ कुश्चन हल करने चाहिए बस वीडियो कलास से ही दे को होगा क्या हुआ अगर बढ़ाया का छोड़ दिया का चल रहा है ना चल यह ठीक है देखिए भाई इसमें रेखा कोश्चक है ध्यान देना इसमें रेखा कोश्चक है रेखा कोश्चक है तो सबसे पहले रेखा कोश्चक हल करेंगे बाकी बाद में जो कुछ करेंगे करेंगे आई यह रेखा कोश्ठक तक चलते हैं यहां बराबर लगाईए 169 यह डिवाइड बाई ऐसा ही चिन रहेगा 13 प्लस यह 2 प्लस 1 ब्रेकट बंद माइनस रेखा कोश्ठक है इसके ऊपर ध्यान देना दिख रहा है न तो सबसे पहले इनका गुड़ा करो कि आप तो यह हो जाएगा 15 अब ब्रेकट बंद इसमें कोई दिक्कत कोई परिसानी नहीं अब यह हो गया भाई देखो कोश्ठक सबसे पहले हल करते हैं रेखा कोश्ठक खतम हुआ बढ़का कोश्ठक और चोटका कोश्ठक है तो अब हम सबसे पहले चोटका कोश्ठक तो 169 ऐसे ही रहेगा यह भाग अची नहीं और 13 ऐसे ही रहेगा प्लस यह चुटका कोश्ठक में जो कहानी है उनको कर लेंगे दू एक तीन हो जाएगा माइनस का पंदरा अब यह सब एक मैदान में आ गए च्छतरी के नीचे आगे हैं लोब एक च्छतरी के नीचे अब पीच में कोई अरोध नहीं है सबसे पहले भाग करेंगे भाग के बाद जोड़ेंगे तब गटाएंगे ठीक है हम आये 169 देखिए इसको भाग करेंगे भाई 169 में जब 13 13 से तो कितना आएगा जरा सोच के बताएए सब ही बताएए जल्दी से फटा फट इसको भाग करें यह तो तेरा आएगा धन तीन माइनस का पंदरा भाई तेरा तीन सोला माइनस का पंदरा मतलब फाइनल में लिखी देता हूं एक आएगा मतलब कुश्चन सही बना था नेहा मिस्रा मंजु तिवारी काजल गुपता आनंद यादो अनीसा कंप्यूटर अश्टडी और आलिसा अपरीती बगभग सब का सही है तो यह था बोर्ड मास रूल का मुझे लगता है कि मैंने सारे कोश्ठक पर बता दिया अभी सायद मजलका कोश्ठक का कहीं उज नहीं हुआ ना बहुत सारे अभ्यास से प्रस्न करवा दिये जाएंगे अब इसमें मुझे लगता है कि आगे कोर्स भी बढ़ाना है तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं ऐसे ही करेंगे सब में आप समझ गया होंगे मेरी बातों को देखिए कोश्ठक में भी सिरीज होती है जैसे चार परकार के कोश्ठक हैं यहां पर लिखा है इसको बड़ा कोश्ठक बोलते हैं इसको मजला कोश्ठक बोलते हैं इसको छोटा कोश्ठक इसको रेखा कोश्ठक तो सबसे पहले जो छोटा कोश्ठक होता है उसको हल करते हैं जैसे घर में अगर चार भाई हैं तो जो सबसे छोटका है मजला है जो मजला के तो कोई कदर नहीं जैसे मेरी क attachment तो सबसे क्या है यह सबसे छोटा है इफ लिए यह जिद करके सब हल होता है समझ रहओ मतलब अगर चारों कोश्पक लगे हैं कहीं कि कि तो सबसे पहले आज सबसे पहले रेखा कोश्थक हल किया जाता है तब इसके आगे इसमें और भी बहुत कुछ करना है. बीच बीच में हम कुछ कुछ पूछते हैं. आप लोग मुझे जबाब देते जाहिए. ये बताइए, दो रूपया में कितने पैसे होते हैं. जबाब दीजिये. दो रूपया में कितना पैसा होता है? पहले होता नहीं था बच्पन में हम लोग जाते थे 50 पाइसे का कितना पचास पाइसे का भी आठ टाफी मिलती थी कौन वाली संतरा वाली यह यह पुराने जमाना की नहीं हम अपने जमाने की बात बता रहे हैं हम ऐसे कम बुड़े नहीं है तुमको दिख रहे हैं होता नहीं था कौन-कौन जानता है बताइए एक रूपया में सोला टाफी मिलती थी संतरे वाली हां उस जमाने के हैं हम लोग तो इसका जबाब सबसे पहले कौन बताया है आर्मी ब्वाय अनुपा मोर्या और अरभी संकर ठीक है जी आर्मी जी जैहिं तो एक रूपया में सो पईसा होता है तो दो रूपया में दूरी सो पईसा होता अच्छा एक हिसाब मैं पूछू लेकिन फिर ये बात हमारी अलग से अलग हो जाएगी चलिए अपने लाइन में ही रहते हैं जाने दीजिए हट आईए हाँ छोटी और बड़ी भिन्न भी आपने इसमें पढ़ा है तो इसमें भिन्न का आरोही और आरोही करम भी पढ़ना है आईए भया आईए इसको भी देख लीजिए थोड़ा सा चलते चलते भिन्नों का आरोही करम आरोही करम का मतलब होता है एसेंडिंग आडर ए एस सी इन डी आई एन जी पता नहीं सही है इस्पेलिंग की नहीं एसेंडिंग आडर सभी जान लेंगे समझ जाएंगे आईए तो ये बताइए ये भया है पांच बटा तीन एक बटा दूई और चार बटा साथ इनको अगर हम एसेंडिंग आडर में लिखें तो सबसे पहले कौन आएगा मान लेते हैं इनका नाम A है इनका नाम B है इनका नाम C है तो अगर ये सबसे पहले आ रहा है तो आप लिखोगे इसको फिर ये है तो ये और ये तो B A C होगा या A B C होगा या C B A होगा या फिर C B A नई C A भी होगा कई तरह से इसको अल्टा पल्टा जा सकता है हूं कमपट बोलते थे अच्छा बताइए आईए मैं बताता हूं जरत ध्यान दीजिए इनको क्या करना हमें छोटी और बड़ी भिन नहीं करना है भाईया ये इसमें सबसे आसान तरीका होता है कि आपको इन कि हर बराबर कर लेने होते हैं अगर हर बराबर हैं तो हम इनमें कंपैर हैसानी से कर सकते हैं हर बराबर करने का एक दूसरा पहलों और भी है कि आप इन्हें दसामलों में बदल के भी कर सकते हैं तो हम दसामलों में बदल के भी कर तो सकते हैं लेकिन उसके लिए हमें भाग वाग आनी चाहिए वो थोड़ा और बड़ा पड़ जाता है चलिए इनका हर बराबर करेंगे सभी कालसियम लेंगे साथ दो और तीन कालसियम साथ दो और तीन काल्सियम तीन तूना छे सते बैलीस 42 आएगा ध्यान देना जो ल्सियम आया है उससे उसी ल्सियम को पहली भिन के हर से बाग करेंगे जब भया बैलीस में तीन से बाग करोगे तो 14 आएगा TEनछे journaling c थीन के लिए 16 दो सबसे बड़ी बीन कौणिसी यह सबसे बड़ी बीन कौणिसी है है कि इसे बहुसे दो से बाग करोगे इसफैराay इसमें भी करेंगे जो ऐनी 42 में साथ का भाग करेंगें तो जब 42 एनी लस्यम में साथ का भाग करेंगे तो छे आयाएगा और छे को चार में गुड़ा करेंगे चोबिस देखिए सारा फरक सामने आ गया आज सतर रूपया में 42 लोग को बाटा जा रहा है 21 रूपया में 42 लोग को और 24 रूपया में 42 लोग को यानि जिसमें सब फे जादा रूपया है उसमें सब फे जादा जादा मिलेगा आजकल भारत देश में वही से मार बेरोजगारी ढखे ले पड़ी है तो लोगों को कुछ भी मिल जाए एक किलो नमक दाल मिल जाए वही बहुत बड़ी बात है है न आएए देखिये तो सबसे बड़ा ये है यानि हम कह सकते हैं ये नमबर एक पर है ये सबसे बड़ी बिन्या फिर 24 वेटा बयालिफ ये नमबर दो पर है और ये नमबर तीन पर है यानि अगर हम इसे एसंडिंग या डिसंडिंग आडर में लिखना चाहें कि एसेंडिंग या डिसेंडिंग आडर में लिखना चाहें तो कैसे बनेगा आईए बताते हैं समझ कि नेहा बर्मा दिखिए कलास ना रेगुलर देखना पड़ता है कलास रेगुलर देखना पड़ता है सिस्टम से देखना पड़ता है तब ही समझ में आता है से नहीं आता ह प्रिखे में समझना पढ़ता पढ़ना पढ़ता उसके लिए रोज तो सबसे भड़ी pert नहीं जिसी सबसे बड़ा है हमने कहा था और उही »करम में लिखना है то अरौ ही कर्म क्या होगा भाई या हम आरोही कर्म क्या होगा मुझे बता अ आरोही करम में सबसे पहले छोटा लिखते हैं एक बड़ा आरोही करम में सबसे पहले सबसे छोटी वाली गिंती लिखते हैं सबसे छोटी फिर उससे बड़ी फिर सबसे बड़ी तो सबसे छोटी इसमें अगर देखो तो तीफरे नंबर पर जो है अब यहां पर हम लिखेंगे भिन्नो का आरोही करम यह एसेंडिंग आडर 1 अपान 2 1 अपान 2 के बाद हम लिखेंगे 4 अपान 7 और फिर 5 अपान 3 यह हो गया था यह किसी सीरियल में नहीं था यह सीरियल में हो गया नहा मिस्रा जी बहुत अच्छे बरे गुट अनुपा मौर्या आई यम ए क्या नाम है आपका आगे बढ़ें फटा फट फिर अब देर नहीं चलिए ठीक है कोई दिक्कत होगी तो बता दीजिएगा इतना होगे अडन आप लोग क्लास को लाइक करते जाईए फटा फट लाइक करते जाईए बिल्कुल देर मत करिए हम चलिए हो गया मुझे लग रहा यह बीच बीच में डिसकनेक्ट भी हो जाता है क्या कभी-कभी कुछ बाते छूट जाती होंगी न तो यह तो हो गया इसी स्रीज में अगर हम एक और आगे बढ़ाएं उनको भी ध्यान देना आप लोग थोड़ा देखिए कल आप लोग पढ़ेंगे दसमलो क्या पढ़ेंगे दसमलो का जोड़ घटाना गुड़ा भाग कल पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे दसमलो का जोड़ घटाना गुड़ा भाग जैसे दुई बटा साथ एक बटा तीन पांच बटा नो और चार बटा आठ आठ नहीं ले लो नो इनका आरोही करम कोई बताएग जरह सोच के बताईए सोच के बताईए अगर इसका नाम A लिख दें इसका नाम B लिख दें ये C हो जाए, D हो जाए तो इनका सीरियल क्या बनेगा सोच ये और बताईए क्या बनेगा फटा फट बताईए आप लोगों को मैं ये सब पढ़ाया हूं जब भिन वाला पढ़ाया था तो मैं पढ़ाया हूं जो नहीं देखे हैं वो जाके देख लें जो नहीं देखे हैं वो जाके देख लें उसे कुछ कुईस्चन और भी लिखिए अब आप लोग करोगे अब आप लोग कुछ हल भी करेंगे तीन बटा साथ, एक बटा दूई धन, पांच बटा नौ कमान बताईए मारकर थोड़ा कमी चल रहा है लेकिन मैं स्याई नहीं भरूँगा आज जाने दीजिए नौ बटा पांच डिवाइड बाई पचात्तर बटा नबबे ये कुईशन नमबर फाइड, सिकेंड, थार्ड कुईशन नमबर फोर चार बटा साथ, धन, एक बटा चवदा इसका मान क्या आएगा कुईशन नमबर पाचमा देखते जाईए, करते जाईए सपना राठोर का आंसर भी आ गया है ठीक है, आनन्द जी इंतजार कर लिजी, बिट कर दिए और हमने क्या बताया था 45 बटा 108 डिवाइड बाई 225 बटा 175 कुईशन नमबर फाइड, तीन बटा 9 गुड़े 9 बटा 27, गुड़े 108 बटा 90 यह बहुत छोटा छोटा है, लेकिन इसी चैप्टर में मैं यह सब पढ़ाया हूँ आपको यह सब पढ़ाया हूँ, तो आप लोग को आना भी चाहिए यह सब आप सभी को आना चाहिए पक्का आना चाहिए और अच्छे से आना चाहिए ठीक है, कोई दिक्कत किसी को, कोई परिसानी, नहीं न, एक बार मैं फिर से लिख दे रहा हूँ बोर्ड मास, ब्रेकट्स, अदर, डिवीजन, मल्टीपल, इडिशन और सब्स्ट्रक्शन, इसका यह पूरा मतलब होता है तो सबसे पहले इसमें ब्रेकट लगा है भाईया, ब्रेकट में भी चार ब्रेकट हैं बाबू, चारों सीरियल से हलो होते हैं भाई सबसे पहले रेखा कोश्टक, फिर छोटा कोश्टक, फिर मजला कोश्टक और तब सबसे बड़का कोश्टक लेकिन इसमें रेखा कोश्टक है नहीं, तो क्या करेंगे, सबसे पहले छोटा कोश्टक हल करेंगे छोटा कोश्ठक था कि इनको वह ऐसे ही लिखते चलेंगे सब को जैसे है ये कोई परकार का इसमें बदलाव नहीं करना है यहां तक मैंने लिख लिया 5-3 छोटा कोश्ठक में है पहले इसको हल कर लेंगे तो 2 आएगा तो हम इसे ब्रेकट में भी 2 लिख सकते हैं लेकिन फिर ब्रेकट खोलेंगे तो क्या होगा ब्रेकट तो खुले गई तो हम इसे मल्टीपल में 2 लिख देंगे और फिर से ये कोश्ठक लगा के ये बंद कर देंगे इसमें कोई दिक्कत है तो बता दीजिएगा बिल्कुल भी आगे हल करेंगे इधर साथियों देखिए एक छोटा कोश्ठक खतम हो गया अब मजला कोश्ठक की बारी है तो मजला कोश्ठक के अंदर जो भी एक्टिबिटी जैसे है उसको वैसे कर लेंगे तो पहले मल्टिबल होगा या पहले एड होगा बताओ पहले क्या होगा जहाँ के बताओ तो भाई सीधी सी बात है पहले गुड़ा होगा ना पहले क्या होगा मल्टिपल होगा चलो डर्ण ट्वरी आजाओ फिर तो ये अठारा प्लस जैसे था वैसे ही रहेगा इसका गुड़ा हो जाएगा छे दूना बारा बारा में तीन जोड़ोगे भाई अब पंदरा हो जाएगा बाबू तो एक लाइन मैं और बढ़ाई देता हूँ आपको समझाने के लिए ये लो ये पंदरा हो गया इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं चलो आगे बढ़ो ये वन फाइब फिप्टीन देखिए ये आठारा अब ये ब्रेकट खतम हो जाएगा पंदरा हाइनल में देखिए आठारा पंदरा जोड़ लीजिए आठ पांच तेरा हांसी लेक एक एक दो एक तीन तैस आएगा फाइनल में मल्टीपल कर लीजिए और मुझे बताईए कितना आएगा गुड़ा करके मुझे बताओ इसमें कुछ गड़बड भी हुआ है मुझे लग रहा ऐसा कि यहां यहां पांच था यहां पांच था पंद्रा हो गया तीन गुना विकास हो गैशनी पांच मधांस थी पंद्रा है कि अन्नश उकला नहां फिकह तो लिख़ी आपन में कोई दिक्कत कोई डाउट कोई परिसानी नहीं ना जल्दी करिए मैं मिटाने चल रहा हूं इतना टाइम नहीं है तुरंत स्क्रीन साट ले लिया करिए बस हो गया दन चलिए अगर अगर आखे नहीं होगा तो फिर यह समझ में नहीं आका कहानी आगे नहीं बढहाएगी जितना पढ़ना है, प्यार से पढ़ना है सातो दिन अगर पढ़ना है तो पीवीर स्टडी आप डाउनलोड करिए और एप्लिकेशन में रोज पढ़िए सातो दिन यूटूब पे सिर्फ तेन दिन पढ़ाते हैं सोमवार मंगलवार बुद्वार आईये कुछ और कुश्चन लिए हैं 20 प्लस दिख रहा है ना 20 प्लस 9 माइनस 5 मजला कोष्ठक में देखें यह मजला कोष्ठक थोड़ा गंदा बना है प्लस 6 माइनस 4 6 माइनस 4 इसको हल करने पर कितना आएगा इसको हल करने पर कितना आएगा जरा सोच के बताओ फटा फट चलोけ अल करके बताएए जल्दी करिए भाई जल्दी करिए हो गया कर लोगे आप लोग इसे अब ठीक है बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड बेरी गुड बेरी गुड ठीक है तो मैं बताता हूं दिखिए इसमें कोश्टक लगे हैं सबसे पहले हम छोटा कोश्टक खल करते हैं कोश्टक को मैं आपको पहले से पहचान करा दिया हूं यह छोटा कोश्टक है यह मजला कोश्टक है जो जिससे जितना अच्छा बन जाए उतना अच्छा बना ले यह बड़ा कोश्टक है यह रेखा कोश्टक है अगर किसी कुश् कोश्टक लगे हैं देख के बताओ बबलू यादो बताए जब आप दीजिए कुल कितने कोश्टक लगे हैं दिख तो रहा है सबको आईए ठीक है इसमें दो ही कोश्टक है एक मजला एक छोटका है तो 20 प्लस यह जैसे ऐसे ही लिख लेंगे 9 माइनस 5 प्लस इसके अंदर 6 माइनस 4 है घटेगा तो 2 आजाएगा और फिर से वह कोश्टक लग जाएगा ओके डन चलो फाइनल में यह 20 प्लस देखो भाई यह ब्रेकट में प्लस माइनस दोनों है सबसे पहले जुड़ता है तब घड़ता है न तो यह जुड जाएगा तो यह 9 माइनस का यह 7 लेकिन गलत हो गया गलत कैसे हो गया देखिए हमने 5 में 2 जोड़ दिया जोकी गलत है गलतिफ लिए है क्योंकि 5 माइनस में है 2 प्लस में है है न तो भाईया हो यह प्लस और यह प्लस जुड़ेगा 9 में 2 जुड़ेगा 11 होगा माइनस का 5 यह सही है लेकिन आप कहोगे कि यहाँ पे मजला कोश्ठक था तो आप फिर काहे को लगा के लिख ले रो एक ही बार में हल कर दो कहीं दूफरी जगा ले जा करके 11 में से 5 जाएगा 6 आएगा ठीक है तो डारेक्टली यहाँ पे हमें 6 लिखना है ब्रेकट और रेकट खतम कर दो चाहें नहीं तो लगाए रहो एक बार कोई दिक्कत नहीं यह ऐसा करना है 6 थीक है यानि यह पूरा-पूरा हल हो जाए इसके बीच में जो रहे तो यह 20 प्लस 6 इक्वल 26 यानि 26 आएगा क्रिफना आरा समझ में छाया गर्ग नेहा गुपता सबको समझ में आ रहा है आप लोग कलास को लाइक नहीं करते हो यही तकलीफ की बात है क्यों भाईया क्या चाहिए बताइए आगे समें हट गया हूँ छाप लीजिए आगे बढ़ते हैं जल्दी करिए कलास को बीना कहे आप लोग लाइक किया करिए और दोस्तों को सेयर किया करिए जिससे सब्ता में जो तीन दिन चल रहा है न यह मैं थोड़ा इसे सब्ता में सातों दिन पढ़ाने का थोड़ा मोटीबेशन प्राप्त कर सकूँ इसलिए आप कम से कम सो बच्चे जोड़ा करिए लाइब में थोड़ी तो लाजसरम करिए ना हंड्रेड बच्चे कम से कम आये कलास में तो अच्छा लगता थोड़ा 50 बच्चे रहते हैं 40 बच्चे रहते हैं कभी 100 के उपर जाते ही नहीं पिछली साल दो दो तिन तिन सो बच्चे होते थे लेकिन आप लोग अपकी बार पता नहीं किस टाइप के हैं सेयर करने में सर्माते हैं कि अगला लिखिये कि 121 डिवाइड भाई फटा पट जबाब देना कोशिस करना मैं कोश्चन लिख रहा हूं अपकी बार में बताऊंगा नहीं मजला कोश्ठक नहीं बढ़का कोश्ठक 16-14-3 ओके चलो फटा पट नोट करो 9-6 और फिर ब्रेकट हो जाएगा बंद इंटू में है 9-6 ब्रेकट बंद और इसी के बाद में वो ब्रेकट भी बंद इसका अंसर कितना आएगा जरा बताईए अराध्या बलाग बताईये जवाब दीजिए जल्दी करिये न कि मैं बताता हूं वहीं सिम्पल सा है इसमें मजला कोश्ठक है इक शोटा कोश्टक है और बड़ा-कोश्ठ काल और तो इसंसितीứng क्या होता है जब इसमें सारे कोश्ठाख होते हैं तो ऐसी इस्तिति में हम एक काम करते हैं पहले कोश्ठाख ही हल करते हैं आजाओ फिर भाईया सबसे पहले छोटा कोश्ठाख हल होगा वहां तक ऐसे लिख लिजिए जैसे जो भी लिखा है विना कुछ करे हुए 16-1414-3 9 में से जब 6 घटेगा तो कितना आएगा 3 आएगा न बोलो 9 में से 6 घटेगा 3 आएगा न तो 9 में से 6 घटालो कितना आजाएगा 3 ये लो ये सही सही का बना equal 121 divide by चलो 16- इसको अंदर में हल करेंगी सबसे पहले गुडा होता है तो तिंतरीक का 9 हो जाएगा और 14 में से जब 9 जाएगा तो कितना आएगा पता है तुम्हें 9 5 14 न यानि 5 आएगा कितना आएगा 5 आएगा पॉलस में ही आएगा खुलेगा तो यह माइनस हो जाएगा फाइनल में 11 121 डिवाइड भाई इसमें से भाई 5 गटेगा तो 11 आएगा यहनि लाश्ट में अंसर भी 11 आएगा क्या आपने सोचा था 11 आएगा नहीं हां मिस्रा आरा सभी को समझ में लिख लीजिए फटा फटा अगले कोईश्चन पर आगे बढ़ते हैं बहुत जल्दी करिए देखिए कुश्चन जल्दी जल्दी आ रहे हैं बुद्धी भी जल्दी जल्दी लागाते जाहिए दिमाग दड़ाते जाहिए किसी को कहीं डाउट है तो बताईए यह सब बहुत इंपॉर्टेंट कुश्चन है परिक्षा के लिए जो फार्स समेश्टर वाले हैं क्योंकि बोर्ड मास रूल से कुछ ना कुछ जरूर आता है तेड़ा मेना करके कुछ ना कुछ जरूर आता है एक और लिखिए लिखिए 4 का 125 माइनस 18 डिवाइड वाई और का 125 माइनस 28 डिवाइड वाई माइनस अठारा डिवाइड भाई सेबन माइनस टू का भाई ये मजला कोश्टक है सेबन माइनस टू का देखिया आगे थोड़ा कम जगा है ध्यान दीजिएगा ठीक है ओके थिरी माइनस मुझे लग रहा उदर कम जगा होगी थिरी माइनस एक मिनट मुझे इसको ले लेने तो जहां पर मैंने रखा है इसे थिरी माइनस थर्टीन अभी इधर मुझे कैमरा गुमाना पड़ेगा लग रहे ना किया जाएगा माइनस फोर माइनस थिरी अभी दिखा दूँगा परिसान नहीं होना है इधर जो छूट रहा है वो मैं दिखा दूँगा कैमरा गुमा के परिसान नहीं होना इधर जो छूट रहा है मैं दिखा दूँगा अभी ठीक है चलिए तो ज्यादा तो छूटा है नहीं बस थोड़ा सा छूटा है इसको कितने लोग कर लेंगे थोड़ा फालग है बताइए इसमें कोई है सिकारी जो कर ले कोई एनिवन उस कुश्चन पर ध्यान दीजिए जो बताने वाले हैं जूसरे पर नहीं इसमें कुछ ज्यादा नहीं है। लेकिन अदिवार कुछ और भी एक्स्टरा है है कुछ चीजें इसमें एक्स्टरा मानो स्वा संस्थान सदन बताये जहीं डे कई कई का मतलब क्या होता है गुड़ा होता ह corresponding और रेका भाई रेखा कोश्टाग पर टूट पड़ेंगे न हाँ चलो लिखते चलो लिखते चलो पहली बार का किराया होगा हाँ पहली बार का किराया होगा मतलों आये तो बोर्ड मास रूल में सबसे पहले ब्रेकट आता है फिर का आता है का का मतलब होता है गुड़ा तो फोर इंटू यह मल्टिपल का चिन लग जाएगा वन टू फाइब माइनस एटीन डिवाइड बाई एक बार में एक एक काम करते हैं इसमें इतना लिख लो फटाफट आप लोग साथ में लिखते चलो ठीक है जल्दी करो फटाफट फटाफट देर ना करो भई ठीक है कि बैटरी भी लो हो जा रही कि कर लेंगे ने आप लोग एक मिनट चार्जर लगाने दो भाई देखो तोड़ा टाइम मुझे लगता लग जाएगा हुँ चलो ठीक है ओके डन आगे बढ़ते हैं एक एक लाइन लिखते चलेंगे आप लिखते चलो फोर इंटू देखिए अब क्या करेंगे रेखा कोश्टाक हल करेंगे सबसे पहले 125-18 डिवाइड भाई यह 7-2 का यह 3 ऐसे ही रहेगा- देखो भाईया यह-4,-3 रेखा कोश्टाक सबसे पहले हल होगा तो 5-6 यह घड जायगा कि जुड जायगा बुलिए कितने लोग कह रहे हैं जूड जाएगा कितने लोग कह रहे हैं घट जाएगा बफरिंग कर रहा है क्या क्यों भाई बफरिंग कर रहा है क्या बफरिंग कर रहा है क्या नहीं जूड जाएगा देखिए मैं बताता हूं इदर समझे अगर इस पर रेखा कोश्टक ना होता तब तो यह प्लस माइनस जुड जाता लेकिन इस पर रेखा कोश्टक है तो इस माइनस से कोई मतलब नहीं है यह 4 में से 3 सब्ट्रेक हो जाएगा यह 4 में से 3 सब्ट्रेक हो जाएगा तो यह आएगा माइनस का 1 ये कोज ठक है गोचा नहीं है इसे कह ठक है है ठीक है ये वन आयाग नहीं पोधना नहीं है इनसे घ्लबभगवा अब बाद क्हеंगे नेक्स्ट लाइन पर फटा फटा आगे बढ़ते चलिए जल्Дी जल्दी से अंह देर हमथ करेंते हमारी चलिए व सब्रेकर अठे shiningran साथ में जो भी परक्रिया हैं उनको भी करते चलेंगे हाँ ओके ये 4 इंटू 125 माइनस 18 डिवाइड भाई ये 7 माइनस 2 इंटू 3 देखो ये भी गुडा कर लेंगे माइनस इसको इसमें से घटाएंगे तो क्या आएगा 13 में से एक गया 12 और धन 5 ये ठीक आहल कर लेंगे ना इतना कर लो के कोई दिक्कत ने किसी को नहीं अभी आभ क्या करेंगे भी ये मझलका कोष्ट tiesमेंगे धाWाल मचाएंगे मझलका कोष्टख में प्रकरेंगे माइनस 18 डिवाइड भाई देखिये इसमें क्या क्या चिन्न है गुड़ा का भी चिन्न है जोडने का भी है घटाने का भी है तो सबसे पहले हम multiple करेंगे एक airline में कर दें पूरा देखिये इसका multiple हो जाएगा तीन दूना 6 तो 7 minus 6 हो जाएगा एक बार करी देते हैं थोड़ा बड़ा लेकिन हो जाएगा चलो कहीं side में हल कर लेते हैं ठीक है इधर 5 हल करके वहां रख देंगे अई समझना यहां से ठीक है हल करके डारेक्ट यहां answer लिखेंगे तो 7 माइनस यह जो 2 तिया ही क्या हो जाएगा 6 तो यह हो जाएगा 7 माइनस 6 यहां समझना और माइनस का यह 1 2 12 और प्लस का 5 अब यहां से समझो यहां पर प्लस प्लस जूड़ जाएगा तो 7 5 कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा क्यों भाईया हो जाएगा ना 7 5 12 हो जाएगा और ये कितना हो जायाएगा 12,6 अठार हो जायाएगा यानि 12 माइनस 18 माइनस का 6 आएगा final में कितना आएगा minus का 6 आएगा ना कर लो और बता मुझे final में क्या आएगा बबुँगा minus का 6 आएगा बस ठींड या clear कोई दिक्कत किसी को नहीं न निधिी सिंग आया सभी को समझ में लिख लीजिए इतना देखे यह थोड़ा टप कोईश्चन है मतलब एक परकार से स्टेंडर्ड है थोड़ा माइंड लगाना पड़ रहा है बाकी इतना बड़ा कोईश्चन में करवाता नहीं हूँ अब क्या होगा आपके लेबल के कार्डिंग है बस माइनस छे का जब गुड़ा उस वरी अठारा में भाग करेंगे तो आपको पता है माइनस से किसी भी गिंती में भाग करते हैं हमेशा क्या आता है माइनस ही आता है माइनस ही आएगा न लेकिन ये गिंती भी माइनस में है यानि हम ऐसा कह सकते हैं कि माइनस सब्सक्र.व्लस में इंसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं नहीं अब ये 4 इंटू 125 में जूड़ जाएगा 128 गुड़ा कर लेजिए 4 एठे 32 के दो हासिल 3 4 दूना 8 तीन 11 हासिल 1 4 एक 5 पांच 512 आएगा कितना आएगा 512 ठीक है मुगल जी पढ़ाई करने आएगो कि कुछ और उद्देश है अगर कुछ और उद्देश से हैं न तो यहां से आप जा सकते हैं क्योंकि यहां पर प्राउब्लम हो जाती है आपके जैसे लोगों से आगे बढ़े अभी के लिए फिलहाल इन्हें पांच मिनट के लिए होल्ड करिए उसके बाद इन्हें पर्मानेंट हाइड कर दीजिएगा इनका नाम क्या है पता है मुगल मुगल को यहां से हटाओ फटाफट क्योंकि यह पढ़ाई नहीं कर रहें लिख लीजिए जल्दी से फटा फटा के बढ़ें तो यह आप लोग कर लेंगे कुछ बोड मास रूल के और भी कोईश्चन हम लिख देते हैं उसको भी कर लीजिए जितने ज्यादा कोईश्चन किये रहेंगे उतना अच्छा रहेगा आज सिर्फ अभ्यास प्रस्न है लि कोईश्चन नंबर साथ आठ डाल दीजिए कुछ भी लिखिए 16 प्लस वन प्लस सोला माइनस तीन वन प्लस ये सोला माइनस तीन हाँ ओके कोईटाग बांद इंटू फोर ठीक है रंगोली राजपूर जी कमेंट आ रहा है ठीक है रंगोली बेरी गुड बहुत अच्छे ट्राई करिए बताइए कितना आएगा इसका अंसर मैं अब नहीं करूंगा अब आप लोग करके बताओ इमांदारी से हर कोई करेगा जो रजाई कंबल में गुसा है ना बाहर निकल जाओ इतना पाला नहीं पढ़ रहा है हाथ पर जाम नहीं हो रहा है चल रहा है इसका अंसर जल्दी बताईए फटा फट बताईए जल्दी करिए फटा फट मैं इसको मिटा रहा हूँ चलो इसका अंसर हर कोई बताईगा क्योंकि मैं अभी तक लगबग 6-7 कुश्चन करा चुका हूँ और मैंने पिछली कलास में भी बोर्ड मास्ट रूल बताया था अब इसमें आपकी बुद्धी भी हम देखना चाहते हैं सबसे पहले जो बताईगा उसे एक अच्छा सा सर्प्राइज मिलेगा मैं बताऊंगा अभी क्या मिलेगा जल्दी करिए इसका आंसर फटा फट जबाब दीजिए सर्वन कुमार का अर्शा ठारा काजल गुपता का तीस हा रहा है हो गया का बहुत तेज कर रहे हैं आप लोग एकदम सुपर फास्ट और सही किसी का नहीं है सोला प्लस कोईश्टाग में 1 प्लस 16 माइनस 3 इंटू 4 गलत है अनुपम मौर्या ने ट्राई किया और कोई अनिवन अनुपम जी बेरी गुड अनुपम आज की क्लास के सबसे फेवरिट एंड सबसे अच्छे इस्टूडेंट है इनको मौडरेटर बना दिया गया है अब इनका कमेंट आप लोगों से बिलकुल अलग आएगा मतलब सौ में एक अलग पहचान चलिए इन्होंने अपनी अलग पहचान बनाया इनका नाम है अनुपमोर्या इसमें मजला कोष्ठक भी है छुटका भी है तो सबसे पहले हम छोटे कोष्ठक खल करेंगे तो भीया 16 वह ऐसे लिख देंगे प्लस यह ऐसे लगा लेंगे 1 प्लस इसको 16 में से 3 जाएगा तो 13 आएगा यहां पर एक चीज ध्यान देना है आपको यह 13 आएगा इंटू 4 देखते हैं हमारा भी आता है कि नहीं आप लोग का तो आई गया है ठीक है यह 16 प्लस तेरा चुका बावन एक तिरपन कितना आ गया 69 आसोग यादो और सब्जक्ट की कलास अभी नहीं चलती आसोग जी हमारी कोशी सरकी चलेगी लेकिन आप लोग ज़्यादा इंट्रेस्टेट तो है नहीं तो मैं कितनी कलास चलाऊ अगर आप लोग खूब भारी मात्रा में इंट्रेस्टेट होते तो हमारा थोड़ा मोटिवेसन होता तो सिर्फ मैथ वाली कलास लोग चाहते हैं इसलिए मैथ की चलाते हैं अच्छा वन नहीं दिखा इतना बड़ा बड़ा दिख रहा फिर भी नहीं दिखा कमाल करते हो यार आप लोग एक कुश्चन और बता दीजिए मैं पीछे करवाया हूं यह बताईए 15 बटा 9 और 3 बटा 7 इनका LCM क्या होगा जो नहीं कर पाएंगे वो नो लिखके कमेंट क अधरी पहले तो लिखना सीख लिजी आप पहले लिखना सीख लिजी अगर आप 11 में तो बड़ी सरम की बात है कि काल्स नहीं कलास होता है हां यह सरम वाली बात ना करिए फिर साफ साफ लिखिए एक कुश्चन और बताईए फटा फट बता हुआ ही माइनस का 18 डिवाइड वाई माइनस का तीन इसका अंसर कितना है बताईए अनुपा मौर्या जी स्टार्ट तो है क्या स्टार्ट करें अब और नया कुछ करें एक और बताईए 28 माइनस 5 इंटू सेवन और प्लस का सेवन यह बताईए क्या आएगा क्रिफना के फटा फट जबाब दीजिए फटा फट जबाब दीजिए मैं कुश्चन कर रहा हूं क्योंकि मैं पढ़ाया हूं सब पढ़ाया हूं आज आपसे अभ्यास करवा रहा हूं 21 डिवाइड वाइ माइनस 3 क्या आएगा नेहा गुपता क्रिफना ठीक है देखते हैं बहुत अच्छे आप लोग ट्राई कर रहें बच्चे बेरी गुड बेरी गुड कोई दिक्कत नहीं है चलिए ठीक है आगे बढ़ते हैं इसमें से इसको तो मैंने हली कर दिया था हम इसकी बात करते हैं सबसे पहले जो मैंने कुश्चन इधर किया था LCM वाला देखे साथियों अगर LCM निकालना है फ्रेक्शन का तो सबसे पहले तो हम एक काम करेंगे इस भिन को जितना हम नार्मली सिंपलिफाई कर सकते हैं पहले छोटी कर देंगे छोटी करने के बाद ही कुछ करेंगे तो यह पहले तीन तरीका नो तीन पचे पंद्रा हो जाएगी यानि फाइप अपान थिरी और थिरी अपान से बन हो जाएगी ठीक है अब इसमें नीच नीचे नीचे हर हर का LCM ले लेंगे तो 21 आएगा यह लेकिन हमें उससे मतलब तो है नहीं यह कौन सी मुसीबत आ गई भाई इदर से थे देख रहे हो यह सारी मुसीबत इनकी अबहीने आने वाली है यह सब दिन में नहीं रह जा रहा है इन से रात में परसान है होजा भई होजा एक मिनले रुकना बता रहा हूं बता रहा हूं तो साथियों इसमें क्या होगा इसका फर्मूला, अंस का LCM, यानि 5 और 3 का LCM, ठीक है, और हर का HCF, यानि 3 और 7 का HCF, मुझे जल्दी से करके इसका जबाब बता दो, कितना आएगा, कोई भी बताएगा, चलिए, जो भी बताएगा, सब का चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, सब का चलेगा, कोई भी बतादे, एक लोग परिसान है, इन्सोय में बात कर लूँ थोड़ा सा, तकलीफ में जी रहें काफी है, चलो भाई, जल्दी करो, फटा फट, फटा फट, मैंने ओके, ठीक है, रंगोली, राजपूत, क्रिफना, अराधना, नेहा, मिस्रा, नेहा बर्मा, और छाया गर्ग, पांच और तीन का LCM, दोनों साह अभाज संख्याएं हैं, तो 15 होगा, तीन और साथ का च्छी अफ वन होगा, फाइनल में हम कह सकते हैं, इसका अंसर 15 आएगा, क्या कह सकते हैं, 15 आएगा, ये समस्या हो गई, समधान मिटा दूं, इसको मिटा दूं, हो गया डन, चलिए, जो नहीं लिखे थे, वो वीडियो बैक करेंगे, थोड़ा सा पीछे करेंगे, तो मिल जाएगा, लिख सकते हैं, मैंने जितने कुश्यों आप से किये थे, मैं सा आप साथारा हल करवा रहा हूं, जो लोगों ने किया होगा अच्छा है, जो नहीं किया वो और अच्छे हैं, बहुत सुन्दर है, देखिए, इसको हम कर सकते हैं, माइनस का 18 बटा माइनस का 3, जब दोनों तरफ माइनस होता है, माइनस माइनस प्लस हो जाता है, 3 चांग 18 इसका अंसर 6 आएगा, ठीक है, इसको देखिए, इसमें माइनस भी है, मल्टीपल भी है, प्लस भी है, तो सबसे पहले हम मल्टीपल करते हैं, तो 28 माइनस ये 5, 7, 35 हो जाएगा, और प्लस 7, उसके बाद क्या करते हैं, अब सबसे पहले जोड़ते हैं, तो देखो ये नहीं जुड़ेगा क्योंकि यह 7 प्लस में है यह माइनस में है 28 में 7 जुड़ेगा तो यह 35 माइनस 35 इक्वल 0 आएगा अब को समझ में आया किसी को कोई परिसानी हैरानी तो बताओ नहीं ना ठीक है इसको हल करने के लिए साथ ही मेरे आप ऐसे लिखोगे इसे एक लाइन में और बढ़ाऊं तो इसे हम ऐसे लिख सकते है माइनस 1 इंटू 3 यह भाई 3 है काई तो यह 21 दिया है 28 थोड़ी दिया है अब 3 से काट तो 3 सते 21 यहनि 7 अपान माइनस का 1 7 अपान माइनस का 1 हम इसे कह सकते हैं माइनस का 7 क्योंकि 1 नीचे भाग करेंगे तो कभी फरक नहीं पड़ेगा से गाइब और कभी भी हर में माहिनस लगां के नहीं लिखा जाता है यानि कभी रिडात्मक संख्या से खाई दी और टीजाती तो भाग मैं दी यह सटीक्थ खकर है और कुछ तो ऐसे भी साथ ही है जो चैनल तक सब्सक्राइब नहीं करें उनके लिए मैं क्या बोलूँ पताए अपनी तरफ से तो मैं कोसिस कर रहा हूं आप लोग भी कोसिस करिये अच्छी बात है लेकिन चैनल सब्सक्राइब करके रखिए तो ये बोर्ड मास का रूल आप लोग पढ़ रहे हैं क्योंकि इसके पिछली कलास में आपने बोर्ड मास का नियम पढ़ा था लेकिन थोड़ा साट कट में पढ़ा था आज मैंने सोचा आपको थोड़ा बिस्तार से बता दूँ जो मैंने बता भी दिया और फिर भी टाइम बच रहा है थोड़ा तो मैं थोड़ा ब्यास प्रस्ण करवा रहा हूं चोटे-चोटे सुन्दर-सुन्दर प्रस्ण है बताईए एक सो सत्रा एक सो सत्रा डिवाइड वाई सेबन प्लस सिक्स इसका अंसर जो बताएगा जल्दी से उसे मिलेगा एक भी से तोफ़ा जल्दी करिए फटा-फट बहुत जल्दी बताईए क्या आएगा राई एनीवन चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कुश्चन देखिए आपके डियलेट के जो भी बच्चे साथी है न उनके समेश्टर से लेबस में जितना लेवल तक है हम उतना ही पढ़ाएंगी कुछ लोग परिसान रहते हैं कि इसमें बड़ा लंबा चौड़ा कोईश्चन काय नही बता रहें इसमें लंबा चौड़ा कोईश्चन बताने लायक नहीं है क्योंकि लंबा चौड़ा इसमें आता नहीं है ठीक है कभी-कभी जादा आ जाता वलग बात है याद रखें ये कलास सपता में सिर्फ तीन दिन होती है सामवार मंगलवार और भुधवार कि कुछ अगर आप आपके घर में कोई भी परिवार में ब्रॉडबेंड इंटरनेट लगवाने का इच्छुक है या लगवाना चाहता है तो किरपा करके एटल ना लगवाएं नहीं बहुत परिसान रहेंगे हमारे जैसे हमने इसमें लगबक साड़े 11,000 रूपए फसाए इनका वन स्क्रीन पर देखिए 888 रूपए बचे हैं 325 दिन की बल्डेटी है लेकिन आपकी लाइब और आपकी क्लासे इनके इंटरनेट पर नहीं हो पाती है इनके कुछ करते नहीं सुन करके बार बार इने कॉल करते रहो हाँ होता रहता सर हो जाएगा एक गंटे में हो जाएगा अगर ऐसे परसान होना है तो लगवा लीजिए गा निता हम आपको सुझाओ दे रहें कभी भी किसी को भी ना सजेस्ट करें ठीक है आगे बढ़ें चलिए यह इंप्वार्टन बात थी क्योंकि आप लोग हमारे लिए बहुत ही प्यारे हैं और हम नहीं चाहते कि आप कहीं बहुत अच्छे क्या आएगा नहीं आएगा आगे नेक्स्ट कुश्चन देखिए माइनस का पंद्रह इसमें कितना आएगा इसमें कितना आएगा इसमें कितना आएगा कोई एनिवन बता लेगा क्या देखिए यह सब इतना छोटा छोटा क्यों करवा रहे हैं आपको पता है वसे हो गया आप थोड़ा बड़ा भी दे दिये जाएगा कुछ कुश्चन लिख लिजिए और कुछ जो हम लोगों ने किये हैं उनके लिए भी थोड़ा सा रिस्पेक्ट हो जाए आएए दिख रहा है ना लिखिए 1 1 2 माइनस इसे हाल करिएगा 1 2 1 एकसो एकस डिवाइड भाई और 11 इंटो 11 माइनस और माइनस का 4 लिखिए माइनस माइनस का 4 और फिर माइनस 3 और माइनस 8 माइनस 1 कुछ लोग सोच रहे होंगे अभी तक इतना छोटा छोटा दे रहे थे अभी यह क्या हो गया बताएए इसको कितने लोग कर लेंगे बुलिए पटापट बताईए कितने लोग कर लेंगे निदी सिंग, असो क्यादव, अमित गुंजन, रंगोली, बी, आई, आर, जे, ए, ए, स, बड़ा खतरनाग खतरनाग लोग आए हैं भाईया माइनस का टू और ये माइनस का पांच अब प्लस माइनस का पचीस कुश्चन फटाफट नोट करो ये सब हल करने हैं आप लोगों को ऐसे ही पेपर में अगर आएंगे तो आएंगे क्या बहुत छुटका नहीं आएगा, एकदम बचवा नहीं आएगा, आप लोग बच्चे नहीं है बड़े हो गए हैं, समझदार हो गए हैं, बालिग हो गए हैं तो ये कुश्चन भी थोड़ा बालिग बालिग आएंगे कितने लोग हैं जो कर लेंगे इन दोनों कुश्चन नमबर को कौन-कौन हल कर लेगा, पंदरा नमबर मान लीजिए, इसको सोला नमबर मान लीजिए, इसको सतरा नमबर मान लीजिए, घा भाई यह 15 16 कौन कौन कर लेगा कुछ लोग कहते हैं न कि अभ्यास का प्रस्न नहीं देते हैं तो हम तो अभ्यास का प्रस्न दे ही रहें तीन प्लस आठ माइनस दो यह आप लोग हल कर लेना कि अधाटा इंड हो गया सुरवन जी ठीक है कोई दिक्कत नहीं देहां मिस्रा जी कह रहे ही कि हम कर लेंगे ठीक है अच्छी बात है बहुत अच्छा बात है तो आप लोगी बताओ भाईया कि पांच बटा नौ और तीन बटा साथ में कौन बढ़ा है कि बीच बीच में हम रिवीजन करते रहते हैं आगे पीछे का जिससे बुद्धी काम करती रहे कभी कभी बुद्धी न गहां चरने चली जाती है इसलिए हम सोचते है थोड़ा एक्टिव रहे पंद्रा बटा साथ और तीस बटा चौदा कि इसका मान का आएगा बताइए पिलीज कुश्चन लिखने के बाद एक बार स्क्रीन से साइड हो जाओ दो सिकेंड के लिए है भाईया देखो कुश्चन लिखने के बाद ना हम वह इसे छुपे रहते हैं अगल बगल कुछ ल करते हैं कुछ नहीं करते हैं कि वहला आप लोगों को देखते रहते हैं चुप चुप के और शुपते ही हैं कि स्क्रीन क्लियर रहे और आप लिख सको तो थोड़ा सबर करेंगी ने तो हम कुश्चन लिखने के बाद साइड हो जाते हैं स्क्रीन साट लिया करिया आप इसक्रिन कैप्चर बोलते हैं उसे एक प्रकारत है हम इन में कौन बड़ा है देखिए अभी तो इसमें कुछ अता पता है नहीं इनका LCM लेंगे हम कुछ लोग बता रहें पांच बटा नौ बड़ा है रंगोली नेहा बर्मा नेहा मिस्रा सब मतलब यहीं सही है फिर जिसकी बहुमत उसकी सरकार बनती देश में है न आप लोग किसको ओड़ दे रहें यूपी में वहीं कहेंगे देखो यह तो राजनीती पे आ गए अब नही किसी भी स्थिती में रहें लेकिन अपने घर ओड़ करने जरूर जाए कितना भी पड़ लिख लीजिए अगर सिस्टम खराब रहेगा ना कुछ नहीं होने वाला वैकेंसी आएगी नहीं आएगी पेपर नहीं होगा पेपर होका तो रिजल्ट नहीं आएगा रिजल्ट से नेट वन हूटा है लेकिन करना क्या है कि मदल sentiments बदलने के लिए धर ना करना चाहिए बाइदा सिस्टम बदलना चाहिए यहां लोग अपने देश में क्या कर रहे हैं पिछले सौ साल से सिर्फ सरकार बदलते हैं भई फलाने को ओड़ दे देंगे फलाने को नहीं देखिए मैं यह कहना चाहूंगा कि जो सिच्छा स्वास्त और रोजगार पर बात करें सिर्फ बाती नहीं काम करें उसको ओड़ दीज़ें सिच्छा स्वास्त और रोजगार यह मुख्य पॉइंट है इस देश के लिए लेकिन आज कल की राजनीती इनके अगल बगल नहीं होती है इनसे बहुत दूर होती है ह आगे बढ़ें फिर तो कर लेंगे न ये सब इसमें हम लोगोंने दसमलो भी पढ़ा था क्या पढ़ा था दसमलो आईए दसमलो भी पढ़ा था तो दसमलो के कुछ कुश्चन कर लीजिए ये साय गुडा उडा करना भी मैंने बताया था इसको कौन कौन कर लेगा बताईए एक परकार से आज आज आपका अभ्यास प्रस्न हो रहा है मैं नौ का अस्थानिय मान क्योंकि मैं पढ़ा रहा था खतम हो गया तो अब कुछ नया तो आज पढ़ाएंगे नहीं अभ्यास करवा देंगे बताईए इसमें अस्थानिय मान बताईए चार का प्लेस बैलू प्लेस बैलू मतलब अस्थानिय मान बताईए जल्दी करिए फटा फट नहीं नहीं आज कर लोग जी नियूज नहीं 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 पूछेंगे यह मान के चलिए नियूज पूरा जूट फइलाते हैं पूरा जूट यह मान के चलिए नियूज चैनल के पर तो विश्वास उठ गया है सब भी के हैं सब दलाल जिनकी गवर्मेंट रहेगी उनकी बढ़ाई करेंगी बस यह कोश्चन नहीं पूछेंगे कोश्चन जनता से पूछते हैं एक आदमी का एक्सिडेंट हो गया मर रहा है अंतिम साफ ले रहा है तो उसके मुँँ में माइक डाल के पूछेंगे बताओ कैसे हुआ उसको दवाई नहीं मिल रहा है लेकिन बताओ तुम कईसे हुआ मर रहे हो कैसा लग रहा है बताओ अच्छा लग रहा है क्या फिल कर रहे हो मरते समय ऐसे ऐसे कुश्चन पूछते हैं मीडिया वाले है ना तो क्या कहेंगे उनकी बात यह लग है देखिए मैं इस पर चलता तो तीन जीरो और मिला लेंगे है ना तीन जीरो और मिला लेंगे यह यहां पर दसमलो यह हो गया अंसर इसमें अगर हम नाइन का प्लेस पहलू बोले तो भहिया देखो यह नाइन इंटू वन अपान एक अंक पर अगर होता दसमलो मतलब दसमलो के दाहिनी तरव दाया इधर एक दो दो ना दो है दिखर है ना या फिर ऐसे भी आप समझ लो कि उस गिंति को लिख लेते हैं उसके पहले जीतना भी गिंति यह उतना जीरो लगा देते हैं लेकिन ऐसा हो नहीं पाएगा इसके लिए थोड़ा एक और समझना पड़ेगा आपको आईए इधर साइड में आपको साइड में समझा देते हैं इधर नीची आईए इधर देखिए आईए मत देखिए 3.2 देखो भाईया अगर आईशा होता या फिर इसको भी छोड़ दो यह जीरो है अगर आईशा होता तो क्या होता पता है इसको हम दो तो ऐसे ही लिखते हैं इंटू अपान वन लिखते हैं लेकिन अब दसामलो और उस गिंती के बीच में कोई अंतर है नहीं है दसामलो और गिंती के बीच में कोई दूफरी गिंती नहीं है तब भी हम क्या करते हैं एक जीरो लगाते हैं इस तरह से आंसर भी उत प्लेस बैलूभ ही आता है उसमें कोई अलगण निहीं होता उतना ही आता तब भी कुछ बदलता नहीं अगर इसमें कुछ भी बदल दो तब भी वह प्लेस बैलू इतना ही आएगा क्योंकि ये जो पूर्ड संख्याय आगे हैं इनसे उनसे कोई मतलब नहीं ये सारी लोग है गरस सब लूट लएगे, कुछ ना छोड़े, थरिया, कटोरिया सब उठा लएगे, है ना, तो ये अंतर होता गाउंसाहर में, ये समझ में आया, हाँ, तो हम क्या कह रहे थे, इसको समझा रहे थे, लेके इसके और दसमलों के बिच में कुछ नहींत एक जिरो बढ़ाते हैं, इसमें तो भाईया क्या एक गिंती है, तो क्या करेंगे, दो जिरो बढ़ाएंगे, एक जिरो और बढ़ाएंगे, फाइनल में वान अपान जिरो जिरो यानि ये हो जायागा, जिरो पॉइंट जिरो नाइन, ठीक है, पूजा मिसरा, जी कुछ समझ में आ रहे है, सही हुआ ठीक है, जो जो बताएं सही हुआ, ठीक है, जो डबल डबल लगाएं उनका कुछ गड़बढ होगा, आगे बढ़ें कोई दिक्कत नहीं ना इसमें किसी को, कोई परिसानी, नहीं ना, ठीक है, आईए चलिए आगे बढ़ते हैं, तो मुझे लगता है कि आप लोग कर ले ज इन में से कोई भी एक उचित भिन्न का उधारन बताएगा, यह रिबीजन एक प्रकार से करवा दे रहे हैं, प्रॉपर फ्रेक्शन का एक्जामपल, कोई भी बता दे एनिवन जितने भी लोग जूड़े हैं, साइकलो लोग हैं, सबसे पहले जो बताएगा ना, उसे एक सर संगोली, देखिए कुछ लोग तो सो रहे हैं, कुछ लोग सो रहे हैं, हम बक रहे हैं, धीरे धीरे सुन रहे हैं, बस की हाँ हाँ, चिलाया जा रहा ठीक है, देखते हैं कब तक चिलाता है, तीन साल से हमारी कलास देखती है, दन्य हो गए हम, मतलब सब भाग गए लेकिन नहीं गई अच्छी बात है चल यह ठीक है तो सबसे पहला इसका जो जबाब आया प्रॉपर फ्रेक्शन में नेहा गुपता जी का आया है थ्री अपान सेबन बता रही और अनुपा मॉर्या का फाइब पान इलेवन नेहा बर्मा आपका गलत है वह नेहा नाम के कई लोग है नेहा बर्मा नेहा गुपता नेहा मिस्रा नेहा सिं तो यह सब अलग में लेकिन शुकर है की इनका सर में अलग में है खीक है तो हां प्रॉपर फ्रेक्शन मैं पूछा था रुच्छी तभिन्न वह होती है जिसका हैं छोटा और हर बड़ा हो ऐसे समझ में आया यानि नीचे की गिंती बड़ी होनी चाहिए उपर की गिंती छोटी होनी चाहिए ठीक है तो वैसे आज का सारा पूरा हो गया कंसेप्ट हम बात करते हैं कि कल इसके बाद क्या पढ़ना है एक मिनट रुकिए मैं वह धूंड के लेकर आता हूं वह पत्तरा कहां गया चोटा फटा उसमें सब टीटील था कि क्या पढ़ा है क्या पढ़ना है अगर आप लोग थोड़ा रुकेंगे तो मैं बता दूंगा कि कल क्या पढ़ना है क्योंकि मैंने बोर्ड मास रूल भी करवा दिये अभ्यास प्रस्न भी करवा दिये और अब आगे क्या बचा है ए भाईया आगे बताएंगे आप लोग मुझे यह बताओ कि 25% कमान क्या हैगा कुछ लोगों को आता होगा काफी परिसान रहते हैं बताइए अभी सब पढ़ाएंगे सायथ पढ़ाया नहीं गया है नहीं नहीं कमेंट किया करिए मिस्रा जी बिल्कुल कमेंट किया करिए क्योंकि बिना कमेंट के न मज़ा नहीं आती थोड़ा कहते ना क्या इंट पत्थरों से बात कर रहे हैं दीवाल से कैमरा से लैप्ट चिला यह आप चिला पाएंगे ऐसे बात कर पाएंगे नहीं ना लेकिन आदत पड़ जाती है स्टार्टिंग में बड़ा बुरा लगता था कि भाई ना कोई बच्चा है ना कोई बच्ची है ना लरका ना लरकी ना लाल पीला हरा बैगनी कुछ दिख नहीं रहा सामने फिर देरे चिलाय जा रहे लेकिन अब देरे आदत हो गई है ना तो यह आप लोगों ने दसंबलों कि अधारडा यहां तक पढ़ लिया विन्हों कला सामासा पढ़ लिया चार चैप्टर खतम हो गए चाउथा चैप्टर कल दसंबलों के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ना व कोई है ऐसा इमानदार जो बता सके जल्ब करिए देर नहीं मैं आगे बढ़ता हूँ आज कुछ नया सीखेंगे यह सब खतम दसंबलों का जोड़ घटाना गुड़ा भाग बताना पड़ेगा कि आप लोग कर लेंगे थोड़ा बताई देते हैं क्योंकि इसमें कुछ और भी है ठीक है इसमें सबसे पहला जबाप प्रिया सुक्लक आया है सिल्पा केसरवानी दूसरे नंबर पर हैं गोबिन दयादो तीसरे पर हैं और वहीं मीट माही जी इतने काबिल नहीं अभी हम फिलहाल गड़ बलेस यू आये चलिए यहां पर क्या लिखेंगे हम हल बिना कुष्चन के ठीक है टॉपिक इधर साइड में लिखते हैं क्या क्या सीखेंगे सबसे पहले हम क्या क्या सीखेंगे क्लियर तो दिख रहा है ना खीक है तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या पढ़ने वाले पता हैं बताएंगे तभी तो आप जानेंगे ना 10 हमलो पढ़ेंगे 10 हमलो का जोड़ बढ़ा भाग इसके अलावा हम लोग यह भी पढ़ेंगे यह एक टॉपिक तो यह पढ़ेंगे एक ये पढ़ेंगे मीटर सेंटी मीटर हां और ये केजी से गराम में बदलना ये सब चीजें भी आपके इसी चप्टर में सामिल है रैस्मी सिंग कल वाले एक कुश्चन करवा दीजिए रैस्मी जी आगे नहीं बढ़ पाएंगे हम लोग ठीक है आप जाके वीडियो चैनल पर पढ़ा है दो दिन पढ़ाया हूँ देख लीजिए दो घंटे की कलास में बहुत कुछ पढ़ाया है और कुछ अपनी कापी किताब से भी रिव किये अगर इसमें हम इनको जोड़ेंगे तो कितना आप मुझे बताएंगे कोई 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 करेगा हम बहुत से ऐसे भी साथी हैं जो करने वाले हैं कि आवाज सही आ रही ना सब लोगों को दिक्कत होगी तो बता दीजिए कि आवाज गड़बढ है क्योंकि ये बैटरी लो है तो हो सकता है ये गड़बढ हो जाये अ कैब या दिभ्याटिवादध कोहिए केवल धिक्कत हो रही बाकी किकिको नहीं तो ठीकि है मतलब हमारी तरफ से कोई दिक्कत नहीं ठीक है चलो मैंने इस में से जो भी पूछा आप लोगों ने बताया ठीक है अच्छी बात है इसके बारे में बात में बात करेंगे मुझे यह बताईए कि यह 0.5 है यह 0.05 है तो इसका पहला अप्शन है कि यह दोनों क्या है बराबर है दूसरा यह है कि 0. 0.5 is greater than 5.0.05 क्या यह दोनों बराबर है यह बड़ा है कोई बताऊं बहुत इमांदारी से क्योंकि हम एकदम बेसिक से सिखाते हैं जिनको कुछ भी नहीं आता हमारी कोसी से उन्हें भी आए आई यह देखिए मैं बताता हूं सपना राठो और जी ने बताया है बी नमबर बहुत अच्छे सपना जी बेरी गुड एके साथियों आप लोग कलास को लाइक भी किया करिए बड़ी उमीद के साथ हम मेहनत करते हैं है ना सब कुछ छोड़ चाड़के तीन दिन एपली के सारी कलासें जो रात के 10 से 11 होती हूं उन्हें मैं बंद कर देता हूं वो बच् अपनी वाली अपने वाले कोही ल跟你 आओ बस उतना ही बहुत है। हैसा पहल नहीं कि सब सिंगल है सिंगल चल रहें चलिए आए चलिए बताते हैं देखिए अब धी नमबर आपन बता रहे हैं बहूससे लोग कि ये बड़ा है वो छोटा है कुछ लोग अ भी बताये हैं का है नहीं तब लोग भी बता रहे हैं ठीक है सही है इने में बहुत बड़ा अंतर है जमीन आस्मान का अंतर है कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं देखिए ऐसे हैं इसको ऐसे भी लिख देंगे तब कोई फरक नी पड़ेगा इसको ऐसे भी लिख देंगे तब भी कोई फरक नी कि किसी भी इस तरह की संख्या में अगर दसमलों के बाद में कोई अंक है और उसके बाद फिर चाहे जितना जीरो लगा दीजिए अगर कोई अंक उसके दाहिनी साइड में जीरो के बाद नहीं है तो उस जीरो का कोई मतलब नहीं है लेकिन हां एक चीज समझे अगर यहां पर कोई गिंती आ जाए यहाँ पर वन आ गया मान लीजिए यहाँ पर वन आ गया यहाँ पर वन आ गया तो इन सब के मतलब बदल जाएंगे फिर फिर ये एक बराबर नहीं रहा जाएंगे फिर इन सब के मतलब बदल गए इन सब का जो हैसियत आउकात है ना उससा बदल गई लेकिन अगर कोई गिंती नहीं है पीछे से तो इनकी कोई आउकात नहीं कुछ है नहीं क्रिफना मुरारी धाकड थोड़ा टाइम दीजिए ठीक है थोड़ा टाइम दीजिए ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं फिर तो थोड़ा से बना के रखेंगे तो हम कुछ ऐसे भी टॉपिक बताएंगे जो आपको नहीं आता है वो सकता है अभी आपको यह सब आ रहा हो तो प्रजा नहीं आ रही होगी लेकिन अभी यहां पर बने रहिए अभी बहुत कुछ होने वाला है यह जो आपके बताएंगे कितना आएगा कुछ नंबर मान लीजिए दूसरा है बताएंगे जिनको आता है मैं इसको बताता हूँ देखे साथियों इसमें एक चीज देखना है जो मेन मुक के इसकी जड़ है उसको मैं बता देता हूँ पहले दी गई संख्या को ऐसे प्यार से मान सम्मान के साथ लिख लेते हैं फिर दसमलो जहां पर लगा है उसके जश्ट नीचे लगाते हैं इस संख्या में दाहिनी साइड देखें तो एक जीरो है लिख दिया बाई साइड देखें तो एक 5 है इसको भी लिख दिया इनको प्यार से ऐसे उपर नीचे जो जिनके आसपास होता है उसी में जोड देते है इसका जबाब दिया है उनका नाम है भाई अनूपम मौर्या ठीक है अनूपम जी बेरे गुड तो ये 5 में 08 करेंगे तो 5 ही रहेग रूपया की द्रिष्ट से देखें तब हम ठीक है ओके चलिए आगे बढ़ते हैं तो यह सभी जानते हैं इसको मैंने जवाब पूछा था किसी ने बताया था किसी ने नहीं बताया था इसको भी हम कर लेंगे सबसे पहले हम 5 को लिखेंगे आप कहोंगे भाई इनके अगल अगल तो दसामलो आइसमें तो है नहीं तो करेंगे देखिए एक बात मैं आपको बताओं बुरा नहीं मानियेगा बैसारम के आथ में बैसारम होना पड़ता है इसमें भी हम दसामलो लगा लेते हैं जैसे आपने देखा होगा मोदी जी पंजाब जाते हैं तो पगड़ी सिक्षों के बीच में उनके जैसे हो जाते हैं यूपी के आवध्या हमारे ग्री जनपत सुल्तानपूर आये थे तो हां पर आवधी बोल रहे थे सुल्तानपूर की पबत्र दर्ती पर हम आवन बानी कई से कई से हम तो थोड़ा बहुत सुने हैं कहने का मतलब समझे कि जैसे देखा है बेस वैसे बदलना चाहिए तो यहाँ पर क्या करेंगे दस हम बढ़ा के जीरो जीरो बढ़ा सकते हैं जितना भी जीरो की जरूरत है यहाँ सकते हैं लेकिन ध्यान रहे सिर्फ जीरो ही लगा सकते हैं और कोई दूसरी गिंती नहीं है लगा सकते नहीं तो कि ऑस MIL के बाद 5 आट्रांफ लिख सो दस हमलों के बाद 0 ही लगा सकते हैं फिर क्या करेंगे अब इसको लिखेंगे दस हमलों के नीचे दस हमलों इसके नाइं साइड 5 है तो 5 बाइं साइड 0 है तो 0 नीचे दस हमलों के नीचे दस हमलों दाइं साइड 0 और 5 है तो 0 और देखिए इसके इधर कोई गिंती नहीं है फिर हम फाइप ऐसे लिख देंगे अब इसके देखिए Left साइड में सुनना है तो सुनना लिख दिया ऐसे इनको सुraसरोबित करते हैं यूपर एक चीज का ध्यां रखते हैं कि सिर्फ हो दस हमलो के नीचे दस हमलो रहेगा बस सिर्फ कि 5 के उपर कुछ नहीं है तो इसमें एक जीरो बढ़ा लेंगे जहां जगा खाली वहां सुनना लिख सकते हैं आप 5 में 0 0 जोड़ेंगे महां सब्सक्राइब यहां भी 5 ही रहेगा दस्णा में नीचे दरुमलो सभी सुनना में पांच जोड़ेंगे तो पांच हम कहेंगे 5 पच्छीन पैसे सम्सिंग आया है जोडना मिलावक सबको आता है आप लोग कर लेंगे इसमें बोर हो रहे हैं इसी तरह से सेम तु सेम घटाना भी होता है अब हम बात करेंगे गुडा की ठीक है जैसे जोडते हैं वैसे घटाते भी है इसमें कुछ अलग नहीं है जैसे आप लोगों को घटाना अगर आता है तो आप घटा लेंगे है ना यह अलग है इसलिए इसे बताना है दसमलों का गुडा देखिए अब मुझे बताईए आप लोग इनका सबका मल्टिपल करेंगे कितना आएगा जरह सोच के बताईए मैं थोड़ा मारकर में से आई भर लेता हूं गोबिन्द जी भाग भाग क्या बोलते हैं भागम भाग बढ़नी जिन्दगी में ना टाइम नहीं है ठीक है आपको लगता होगा कि हम यहीं प्याके नों टंकी करते हैं बस लेकिन हम इसे जिन्दगी में अपने परिवार और बीवी बच्चों के लिए भी टाइम नहीं अरे वो सुरी बीबी बच्चे तो है नहीं देखो साधी बदी नहीं हुई वो तो ऐसे निकल गया लोगों की देखा लेकिन कहने का मतलब यह है कि यहां तक जल्दी फोन ओन भी नहीं हो पाता घर पे भी चार-चार अपता भी जाते हैं दिन नहीं तो अब सुबा कलास लीजिए साम को लीजिए रात में लीजिए यह नहीं हो सकता है अपता में सिर्फ तीन दिन हो सकता है जो मैंने निकाला अपनी लाइफ से टाइम तीन दिन का बस हाँ बाकि आप PBR स्टेडी एप में आ करके साथो दिन देख सकते हैं क्योंकि अपली केसन की कलास हर दिन चलती है आई ये चलिए आप क्या करेंगे इनको हमें हल करना इसका जब आप किसने बताया सबसे पहले तो उनका नाम है छभी गुपता छभी गुपता कृषना कुमारी और सपना राठोर नेहा बर्मा ठीक है देखिए इसमें हमें काम करते हैं पहले सारी गिंती वरसे लिख लेते हैं जैसे भी रहती है बीना दस हमलो के उसका गुड़ा कर लेते हैं तो हम इसको कहीं साइड में कर लेंगे फाइप इन्टू इसमें वन है इन्टू इसमें सेबंटीटू है इनका बिना दसमलो के पहले गुड़ा कर लेंगे तो पांच एकम पांच और पांच पेंग दस के जीरो हाशी लेक और पांच सते पायतिस एक शतिस 360 हाएगा बिना दसमलो के तो 360 हैसे लिखेंगे आगे पीछे जगा होनी चाहिए भाईया यहां पर देखिए तीन अंक पर दसमलो है यहां पर देखिए चार अंक पर दसमलो है है न तो जितने जितने अंक पर दसमलो है जैसे यहां पर तीन था सवरी यहां पर एक अंक इनको जोड लेते हैं सभी अंकों को चार हुआ यानि हमें इसमें चार अंक पर दसमलों लगाना है step by step समझेंगे तो समझ में आएगा मैं सब detail में बताऊंगा तो हमारे पास तीनी अंक पर चार अंक तो है नहीं तो हमें एक 0 बढ़ा लेते हैं लेकिन ध्यान रहे वो 0 हम संख्या के बाई तरफ ही बढ़ाएंगे दाईनी तरफ नहीं यहां पर लगा देंगे दसमलों होगे अब असांसर हो गया और इसके पहले भी इसकी पूरती के लिए 0 लगा देते हैं समझ में आया इसके बाद में कुछ लोग 0 लगाएं या न लगाएं ये तब भी सही है ये भी सही है लेकिन ये 0 हम नहीं हटा सकते हैं याद रहे ये 0 हम नहीं हटा सकते हैं हाँ इसके बाद में हम और बहुत सारा 0 लगा दें तब भी सही है क्योंकि कोई संख्या पर अगर दसामलों के बाद में मतलब नंबर है और फिर 0000 है कोई नंबर नहीं है तो ऐसे 0 का कोई मतलब नहीं होता है ठीक है एमी मीडियम के लिए इंगलिस में सिखाईए अच्छा इंगलिस वालों की कलास के लिए आपको अलाग से पढ़ना पड़ेगा क्या नाम से और इनका इंगलिस वाले क्योंकि यहां पे सब देसी लड़के लड़किया होते हैं इंडिया के इनको इंगलिस-उगलिस आती नहीं बस इंगलिस उतने अतने तक आती है how are you what are you doing उसके बाद आउर हो पड़ाई लिखाई ठीक चलत भाइग नहीं है इतना आती है चलिए उसी में से हम भी है इसलिए इंगल्स में नहीं बोल रहे है तो चलिए 2.23 x 0.007 इसका कितना आएगा बताईए हम थोड़ा टॉपिक बद रहे हैं क्योंकि इसमें मजा नहीं देख पा रहा हूँ है ना ना बताई Państu डुक्राइगा जो मजा पाहे मैं यह तो तुरंट बता दीजिए गा कि इस से मजह नहीं मजा nawr靖 हम और खाय को अब कि चाहते हैं जिसमें और क्या बताने वाले थे मिधर साइड में आई है कि इसको तो आप लोग कर लेंगे यह कड़ा बड़ा यह कन्फ्यूजन करने वाला होता है यह कि यह भाई रुगजा ठीक है नेहा बर्मा जी का अंसर आ गया बहुत अच्छे नेहा जी बेरी गुट बेरी गुट 0.25 x 0.005 अच्छा यह जो मैंने बढ़का वाला लिखा इसका कितना आएगा कोई बताएगा मजा आ रहा है अभी बहुत मजा आने वाला है आईए देखते रहिए बस तो इसको मैं बता देता हूं ध्यान दीजिए सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि अपनी सांसें तेज करके रखना और नंबर को अलग लेना है जो बीना दस हम लोग के ठीक है अब फिर यह नंबर इसमें 7 है इसमें 23 है इनका अलग से गुडा कर लेना है कि 730 जा 27 एकाइस यानि 730 21 करी आया चाहिए टू और 720 14 14 टू 16 और 720 14 14 15 बतानी सही है गलत हैं इंगलीज तो मुझे थ 730, 22, 22, 24, 26 और 57, 16 तो 161 यहां पर थोड़ा समझिये यह तीन अंक पर दसंबलो हैई से लिखिये यहां पर दो अंक पर दसंबलो हैई से भी लिखिये इसानल में 5 अंक पर यहां पर दसंबलो लगेगा हमारे पास में सिर्फ चारी अंक है एक जीरो बढ़ा लेंगे यहां पर दस हमलों लगा देंगे बस हो गया एक जीरो इसके आगए अपने आप फिरी में लिख देते हैं चलिए छापते चलिए फटा फट लिखते चलिए और इससे ओब जाईएगा तो बता दीजिएगा इसे बंद कर दीजिए आप चलिए इस पर बढ़ते हैं यहां पर क्या करेंगे प्यारे साथियों सबसे पहले जितने भी डिजिट दिये गए उनका मर्टीपल कर लेंगे बीना दस हमलों के और उसके बाद फिर दस हमलों आला कितने लोग चाहते हैं कि इस टॉपिक को बदल दिया जाए कुछ और पढ़ाया जाए अगर हां तो आप वाई लिखके कमेंट करें वाई फार एलो और अगर नहीं तो यन लिखके कमेंट करें यन फार नानी इसमें देखिए वन है फिर इसमें टू है फिर अगले में टू फाइफ है फिर अगले में फाइफ है इन सब का क्या करना मल्टिपल करना है कि अच्छा इस टापिक को बदल दिया जाए बहुत से लोग चाहते हैं मतलब दिल में है लेकिन बोल नहीं पा रहे हैं अच्छा ठीक ठीक है तो मैं इसको भी नहीं करूंगा तो यहीं चाहता था कि अच्छा था कि इसे कितनी जल्दी बदला जाया चलिए वह तो मैं थोड़ा लात सरम के मारा बता रहा था कि बाद में लोग चिलाएंगे कि आप बताएं नहीं बताएं नहीं हाँ चलिए ठीक है देखो अब लोग बोलने लगे चलिए भाया इस देश में बहुमत वालों की सरकार बन जाती है यहां पर तो तो 200 लोग ही है आईए ठीक है अब टॉपिक यह चलेगा इसे क्या बोलते हैं कनवरजन या कनवरसेशन तो कुछ अलग होता हमें लगता है कनवरजन ही बोलते हैं फिलहाल अब मुझे नहीं पत एक मिनट इधर देखिए एक रूपया कितना पैसा होता भाया इसमें जानते हैं करेंग लगता हैं झाल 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 इसकी बैटरी खतम हो जाती है और यह confusion थोड़ा हो गया यह बैटरी चेंज हो गई इसी में पहले की जो खतम वाली थी नई वाली दोनों एक में उलज गई एक कलर की थी एक माडल था मैं थोड़ा देर के लिए फिलहाल इसको मैं अलग रख ले रहा हूं देखो कुछ तो गलबड हुआ ही ओ राजेस सर के पडोसी आ गया आप राजेस नहीं राकेस अच्छा ठीक है रिचा कुछ वहां नहीं आ रही आवाज आ रही थीक है तो यह टॉपिक हम जो ले करके आएं इसमें आपको कुछ बाते बताएंगे और कुछ नहीं भी बताएंगे आए देखिए हमने पूछा था एक लीटर में कितना एमेल होता है तो यह कितना होता भाया एक लीटर में एक हजार एमेल होता है एक मीटर में कितना सेंटी मीटर होता है तो सौ सेंटी मीटर होता है एक केजी में एक हजार गराम होता है और का का होता है एक किलो मीटर में एक हजार मीटर होता है लेकिन आप कहेंगे यह सब याद कैसे होगा है न ऐसा कुछ है न आप लोगों के दिल में आ रहा होगा कि आखिर यह सब याद कैसे होगा इतनी बड़ी कानी है ना वही राकेस सर के पडोसी को बलक कर दीजिए क्योंकि यह बहुत परिसान है इनको जल्दी बलक करिए जल्दी करिए आप लोग क्या कर रहे हैं जो फालतु का कमेंट करे उसे बलक करिए तो अब हम आपको बताते हैं कि आप याद कैसे करेंगे कुछ यहां पर इस्पेसल चीज दिखाने वाले हैं थोड़ा दिल थाम के बैठिए याद है सबको याद है यह बोलिए हां सबको याद है कि बताना पड़ेगा अगर याद है तो चले हम लोग कुछ कुश्चन करते हैं फिर याद है बताइए हां या नहीं नहीं याद है तो सुन लीजिए थोड़ा सबर करिए सबर कफल कभी कभी मीठा है याद है ठीक नहीं बताउंगा किलो टेंसन मतलो लगबग लोग बोल रहें हां फिए हैं ठीक है ठीक है मिर खुद नहीं बताना चाहता हूं आएїए चलिये ठीक है अभी मैं question यह कर रहा हूं आप लोग मुझे यह बताईए कि साथ किलो मीटर में अभी जरूरत महसूस होगी तब कितना मीटर अभी इतने नहीं बात रुकेगी एक और बताईए कि एक और बताईए जीरो पॉइंट आठ एमेल में कितना लीटर बताईए जवाब दीजिए इसको मैं question number मान लेते हैं 10 लिख देता हूं इसको 11 तो आप लोग question number डालके जवाब दीजिए मैं बताऊंगा एक एक थोड़ा सब्र बना के रखिए अधिती सिंग 7000 बता रही ठीक है गोबिंद यादो जी बिल्कुल सही है प्रिया सुकला नहीं बता दीजिए अच्छा बताएंगे अभी सब्र बना के रखिए इसका जवाब दीजिए कितना एगा 0.8 ml में कितना लीटर और एक और बताएंगे जो लोग कह रहे हैं कि हमें आता है मैं उन्हीं से बिसेस रूप से पूछना चाहता हूं अभी जब आप सरेंडर कर देंगे खान नहीं आता तब मैं बताऊंगा जो मैं बताना चाहता था आईए देखिए दस डेसी लीटर में कितना लीटर बताएंगे बारा नमबर का जबाब दीजिए दफ डेखिए लीटर में कितना लीटर यह सब पूछा गया है बताईए जबाब दीजिए कुश्चन एक्ठी लिख लिजिए और बड़ा मज़ेदार है एक्ठी लिखिए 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 मैं अभी पूछता हूं फिर आप लोग बताईए तब फिर मैं आगे बढ़ूंगा न दस वाले का सेबन थाउजंड नहीं हम इस रहा इसका बतारी 0.008 और और ठीक है कुश्चन सुनते जाईए थोड़ा सांसे रोंग के रखिए दिल थाम के रखिए अभी इंपॉर्टेंट वाले मिलेंगे आईए हाँ तो यह है कि 5 मीटर से 300 सेंटी मीटर घटाईए है कुश्चन नंबर के साथ जबाब दीजिएगा यह आपके परिक्षा में पूछा गया था 2017 में पांच मीटर से 300 सेंटी मीटर आप कैसे घटाएंगे अस्वनी कुमार ठीक है अस्वनी बहुत अच्छे बारा नंबर का कोई जबाब दिया क्रिफना उसके बाद के लिखा इनोंने यह के पता नहीं काय लिखें कुमारी हैं कि कुमार हैं इसी में कन्फ्यूजन है क्योंकि अदली बदली कर लेते हैं अगला कन्फ्यूज हो जाता है हैं कौन यह चलिए फिल हाल अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट वाली अधिती सिंग बता रहे हैं 200 यह बैया यह सब जाग रहें कि सो रहें इसका जो 200 बता रहा है ना उसका पूरा गलत है जो इसका 200 बताया होगा उसका 200 पर्फेंट गलत है अप कहेंगे हे बगवान इकॉन मुसीबत है यही तो मुसीबत है जो आप पढ़ना नहीं चाहते हो क्योंकि मैं बताना चाहता हूं तो कहते हो नहीं नहीं मुझे आ रहा है मत बताओ मत बताओ ठीक है और कोई बताएगा इसका जब आप क्लियर करिये तेरा नंबर फिर आगे बढ़ें हैपी किचन बेथ रिंकू पोर पॉइंट सेबन जीरो जीरो चाच्चा जीरो जीरो चाहतुम बीस बार लगा दो क्या मतलब है पेरा नंबर का 5700 कितना 5700 लीटर या मीटर या सेंटी मीटर किसमे याद रखिएगा अगर उत्तर में आप मात रक नहीं लगाते हैं तो आपका अंसर गलत है बई दुका आपको देखे गया तो कहेगा मैं कितना बेवकूप हूं मेरी दुकान पर आया तो मात्रक बताना जरूरी है आए इस पर बात करते हैं इसको तो फिरहाल डीटीयल में बताना पड़ेगा आपको इसको बात करते हैं देखिए आप सभी कहे रों कि याद है तो कोई बाती नहीं जैसे एक लीटर में एक हजार यमेल होता बया वैसे एग यमonces में न एक बटब आएख़ार लीटर होता है ठीक है तो नहीं पक्राइख प्लेटर होता है तो हम कहेंगे कि 0.8 यमेल y novel में क्या हो जाएगा 0.8 into 1 upon 1000 लीटर इसको हल करेंगे ठीक है गोबिन्द याद हो ठीक है कोशिस करते रहिए कोशिस करते रहिए यह बहुत काठिन नहीं है लेकिन जो लोग मैच्स नहीं पड़ें उनके लिए है कठिन उनके लिए ना यह बहुत कठिन है इसवर की प्राप्ति के बराबर कठिन है आईए देखिए तो यह 0.8 अपान यह हो जायागा 1000 वह यह यहां पर दसामलों लगा है आपको पता है न का कुछ पता है कि नहीं है पता तो आईए इधर इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं पहला त जने को बढ़की लाइन खीच के इसको एक हजार लिख सकते हैं इसके नीचे एक छिपा सकते हैं इस तरह से हम बहरे का बहरे अंदर का अंदर गुड़ा कर सकते हैं तो यह 8 बटा 10,000 हो जाएगा चार जीरो हो जाएगा मतलब 0.008 चार अंक पर दसंबलो हो जाएगा और यह कहा हो जाएगा लीटर क्या हो जाएगा लीटर क्योंकि यह 800 ml था 800 ml में कितना लीटर इतना लीटर न कुछ गलत हो रहा है और सही हो रहा भाई है हां अच्छा हम लोग इसको देख लेते हैं चाहिए गलत है इसको किनारी रखिए एक और आपको बताते हैं अभी सब क्लियर हो जाएगा दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा जिसको कन्फ्यूजन है आईए हमें पता है कि इसके बारे में हम लोग कुछ नहीं जानते न ठीक है इसको बीना दस हमलों में बदले अगर हम लोग लिखेंगे तो ज्यादा समझ में आएगा दस हमलों में बदल देते हैं तो यह गड़बड आ जाता है क्योंकि फिर उसी रूप में आ जा रहा है जैसे सब्सक्षाइब में में इक हजार एमेल होता है इसको 2 से कटीये यह चार से भी चार लूपे। चार लूरा कर लकीर का फिकीर बन रहे हैं तर यह नहीं पता है कि सर ने ही गलत लिखा अच्छा यह मतलब गलत नहीं सही है सबाई है इधर बताते हैं जो देखिए एक स्टेप आगे जो दसामलों में बदल दिया इसका मतलब वह गलत थोड़ी था रसंबलों में आप बदल सकते हैं पूछ इफ लिये रहा हूं कि कितने लोग जाग रहें कितने लोग सो रहें हो सकता मैंने गलत भी लिखा हूं तो कौन बड़ी बात है लेकिन हाँ आभी जाना नहीं नहीं तो इसम कंफ्यूज हो जाओगे पूरूब करके दिखाऊंगा गल वह भी चाही ता जो लिखा था वह गलत नहीं था दशनर ऋमलों में बदलता तो गड़्बड नहीं था जो लोग कोफ्यूज हो यह तो इतना येगा इतना नहीं उतना भी सख्य लेकिन उप्थे सिरूप में आ जा रहा था द्शनर इसम,्लूप यहां पर दशनर अलह चार बटा दू लीटर ना जानते हैं देखिए मैंने अभी आपको बताया कि एक लीटर में एक हजार एमेल है ना तो एक एमेल में एक बटा एक हजार का लीटर इस लिए 0.5 ml में हम ऐसे इसको करेंगे हैं इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं बहुए एक लीटर में एक हजार मतलब मिलीलीटर झालीटर तो इससको ऐसे कुड़ा करेंगे जो मनें लगाया था वो भी सही है गलत नहीं है यह भी सही है सब सही है ठीक है आई इसको अचारें इसको भी हल करने का दो तरीका यह उतना हो जा रहा फिर से एक हजार है ना इसे भी हम देखो 0.5 को हम क्या लिख सकते हैं पांच बटा दफ लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं न किसी को इसे पांच बटा दफ लिखेंगे नीचे एक हजार लिखेंगे फिर से बैसे ही गुड़ा हो जाएगा तो यह आजाएगा 5 अपान यह 10,000 अब दे दो हजार एमेल हम अच्छा ठीक है कुछ और बताईए आप लोग खुश्रीन खान फोर समेस्टर का पीवी आर स्टडी एप में उपलब्ध है तो इसे आप लोग और ज्यादा सिंप्लिफाई करेंगे तो पांच एक कम पांच पांच दूना दस एक बटा दो हजार आएग दसमलों में बदल लेंगे तो ठीक है दसमलों में बदलेंगे तो समझ में कुछ आएगा पांच चार अंग पर आपका ये दसमलों लग जाएगा ठीक है क्या होगा चार अंग पर दसमलों लग जाएगा एक और बताईए आप लोग हाँ ये तुम्हें बताया ही नहीं एक और पूछा था ना भी इसके पहले उसी तरह का ये बताईए कि 5 मीटर से 200 सेंटी मीटर घटाएंगे तो कितना हैगा उसके बाद उस पे चलते हैं बताईए जल्दी करिए फटाफट बताईए अभी तक हम लोगों ने इसको पढ़ लिया ना लीटर में कितना लीटर होता है मतलब यह मेल में ना लीटर में नहीं हाँ ठीक है चलो इसको बताईए फिर आगे बढ़ते हैं चलें इसको बताईए फटाफट फटाफट जल्दी करिए चलिए इसको बताते हैं देखिए अभी तक जो हम लोगों ने किया जिनने लोगों को कंफ्यूजन है उन्हें बता दें कि वह कुछ गरबर नहीं सब सही है बस थोड़ा यह लंबा हो जा रहा था चुकि इसको मैं बहुत छोटी मात्रा में ले ले रहा था वैसे भी वह छोटा है जो ml है वो लीटर का एक हचारवा भाग वैसे ही है लेकिन हम इसको भी दस हमलों में कर ले रहे थे इसलिए बहुत छोटा हो जा रहा था ठीक है तो कुछ लोगों को जो कंफ्यूजन हो रही थी वह गरबर नहीं था भाई ये किर्फना मुरारी को बलक करिये तो इनको नंबर चाहिए सब लोग अपना नंबर डालो ये नंबर ले ले बस इनकी जिन्दगी का इतना उद्देश है चलिए इसको बताते हैं इस टॉपिक पर बात करते हैं उसके बाद फिर इसको भी चेंज करके आगे बढ़ेंगे ये जो भी मैंने बताये सब सही है 100 परसेंट इसमें कोई प्रावलम नहीं कि बहुत ज्यादा छोटी नंबर हो जा रही थी इसलिए कि तसमलों में कई गुना पीछे चली जा रही थी हाँ इसमें आपको एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये बताना है कि देखिए जिस भी रासी को जिसमें से घटानी है ये ध्यान रहे कि दोनों सेम इकाई में होनी चाहिए ठीक है मैंने बताया था ना इसके पहली कलास में कि चूहे से चूहे ही पैदा होते हैं Love is opinion based on the testify to me इसमें कुछ यह मैं बताने वाला हूँ कि इनको पहले एक ईर आसी में बदलेंगे जैसे में मेंटर में हैं इसको भी यह तो मेटर में बदल दें या फिर इसको स tarotта wiggle बदलना असान है एक मीटर में 100 cm तो पांच मीटर में 500 cm माइनस ये 200 cm फाइनल में 300 cm लिखें तो ये सही है लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं सही है इसमें और भी कुछ सही है आईए मैं बताता हूँ वो क्या सही है लेकिए एक मीटर में 100 cm तो एक सेंटी मीटर में एक बटा सो मीटर भी होता है तो भाया हो 200 cm में 200 बटा सो मतलब 2 मीटर कितना 2 मीटर न तो हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं पांच मीटर माइनस दो इक्वल 3 मीटर यह दोनों सही है यह भी सही है 300 cm भी सही है या फिर हम 3 मीटर लिखें तो यह भी सही है बताइए सबी को समझ में आया नेहा बर्मा नरेश गोबिंद मीट यूपी पुलिस की तैयारी आप PBR स्टडी एप डाउनलोड करके उसमें जाके देख सकते हैं ठीक है एप्लिकेशन में आपको पूरा सम्मी लेगा आगे बढ़ें ठीक है यह हो गया तो आप लोग इस तरह के और भी बहुत सारे सवाल कर लेंगे जैसे एक मैं अगर आपको और बताओं तो वह बताईए मुझे जैसे यह बताईए आठ मीटर इसमें से आप घटाएंगे तीन डेसी मीटर बताईए तीन डेसी मीटर घटाके मुझे बताईए कितना ऐगा फटापट बताईए जल्दी करिये देखे यह थोड़ा बढ़ा हो सकता है क्योंकि डेसी मीटर के बारे में आपने सुना नहीं होगा जल्दी करिए बताएए डेसी मीटर वाला बताएए कितना आएगा कोई बताएगा और साथ मेरा मात्रक जरूर लगा के लिखना मैं जो बताना चाहता था मैं बता के ही जाऊंगा क्योंकि तुम लोग पढ़ो भाई ये ना पढ़ो लेकिन मेरा भर्ज है क्योंकि कुछ लोग हमारे ही भरोसे बैठे हैं तो मुझे उनको बताना पड़ेगा रेस्मी सिंग तीन सो था जो था वो अलग है उसको जाने दीजिए मैं ये बताना चाहता हूं मिली सेंटी डेसी मीटर मिली सेंटी डेसी मीटर और देका हेक्टो किलो मीटर ये आपको याद रखना है गाने की तरह इनको गुन गुनाते रखना है यहीं से आपका सब मिल जाएगा सब जो चाहते हो अरे मतलब जिन्दगी में जो चाहते हो वो सब नहीं मिलेगा लेकिन हाँ इससे संबादित समिल जाएगा यहां मीटर की जगह पर आप लीटर भी कर सकते हैं किünde सेंटी डेसी ग्राम भी कर सकते हैं अगर ग्राम वाळा है तो हम यहांपर आप अ है यह किलो मीटर रहने तो गेलो लीटर कर सकते हैं जरूरत के informing है और यहांपर कीलो ग्राम भी कर सकते ओ हैं आप समझेए मैं आपको क्या बताने वाला हूं देखिए यह आपका मेन पॉइंट है यह मेन लाइन है अगर इसके ऊपर का कोई निकालना है आपको तो आप गुड़ा करके प्राप्त करेंगे इसके नीचे का निकालना है तो भाग करें ठीक है क्रिफना मुरारी बेटा बलक करें तुम्हें क्या हां जो इस दर्खे अस आप क्या बात हो रही थी अब बताइये अगर हम पूछें कि एक डेसी मीटर में कितना मीटर जल्दी बताइये कि एक डेसी मीटर में कितना मीटर अ ओं फटा फट बताओ ये एक डेसी मीटर में कितना मीटर मैं तरीका बताओंगा अभी थोड़ा सा रुख जाईए और एक हेक्टो मीटर जिन लोगों को आता था आप उनकी हेकड़ी निकल रही है एक हेक्टो मीटर में कितना किलो मीटर देखे मैं सिस्टम आपको सिखा दूँ उसके बार आप जाई ये इस्टम सिखा दूँ बस देखिए नहीं ये बताने वाला था कि जहाँ पर हमें हमसे पूछा गया है मतलब किसमे से किसमे बदलना ये देखना है देखें, डेसी मीटर से मीटर में बदलाना है, यानि ये डेसी मीटर है, ये मीटर है, ये दोनों आपस में सटे हुए हैं, लेकिन उपर वाले पद से नीचे वाले पद में बदलना है, ठिक है? तो हमेशा क्या करेंगे? भाग होता है, हमेशा भाग करेंगे, किस से? बता रह जैसे हमें एक के देसी मीटर से एक देसी मीटर से मीटर में बदलना है Buddhist हम क्या करेंगे जो लोगशे बता जा रहें उनका गलत ہے जो लोगशे बता रहें उनका गलत अगर हम कहें कि एक मीटर में कितना किलो मीटर बोलो तो खाओगे एक हजार किलो मीटर का नहीं एक मीटर में एक बटा एक हजार किलो मीटर तो उसी तरह से एक डेसी मीटर में एक बटा और फिर जश्ट इसके बगल में है न तो एक जीरो लगाओगे याद रखिएगा अगर जेश्ट बगल में है थे एक जीरो अगर सेंटी मीटर से पूछा गया होता तो आप दो जीरो लगा थे ठीक है तो ये कितना वजाएगा मीटर यानि फाइनल में हम कह सकते हैं 0.1 मीटर समझ रहना अभी थोड़ा समझ जाएंगे अगर टाइम देंगे तो जो लोग दिल से देख रहे होंगे उन्हें इसमें बहुत कुछ मिलेगा उमीद से जादा मिलेगा देखते रहिए ये तो डेसी मीटर हो गया अगर हम कहें कि एक सेंटी मीटर में कितना मीटर बताये अब ध्यान दिजिएगा हमें सेंटी मीटर से मीटर में बदलना है यादि यहां से अगर गिनना शुरू करें एक, दो एक, दो यादि दो इस्टेप चलने के बाद तीसरे पर ये मिल रहा है दो इस्टेप पार हो रहा है नँग यहां पर देखो एक दो आता ही नहीं था वहीं मिल जाता था एक ही स्टेप होता था इफले एक जिरो लगता था यहां पर देखिए एक दो दो जगा हम किन पा रहे हैं मतलब जहां से सुरू करेंगे उसको भी गिनेंगे जहां से सुरू करेंगे उसको भी गिनेंगे लेकिन शोलाँ तक आना उसको नहीं गिनेंगे तो हमने यहां सेंटिमीटर से सुरू किया सेंटिमीटर हो गया एक डेसीमीटर दो और फिर यह में बदलना ही है तो लिखेंगे एक कि यह सेंटिमीटर इक्वल वन अपान दो हो रहा था तो जोड़ से दोजीरों 0.01 क्या मीटर यानि एक सेंटी मीटर में 0.01 मीटर समझ में आया यानि कहने का हमारा ये मतलब था कि अगर कोई रासी छोटी है उसे बड़ी रासी में बदलना है तो हमें इसा भाग देना होगा अगर बड़ी रासी से छोटी रासी में बदलनेंगे तो भाग देना होगा अगर बड़ी रासी से छोटी रासी में बदलनेंगे तो गुड़ा करना होगा सिदी सी बात है कहोगे छोटा बड़ा कौन है भाईया ये चाचा सबसे बड़े हैं ये सबसे बड़े हैं ठीक है इनके ऊपर जो है हेक्टो मीटर ये इन से थोड़ा छोटे हैं और ये इन से और छोटे हैं और इन से ये और छोटे हैं सबसे छोटे ये हैं मिली वाले सबसे बड़े हैं किलो वाले बस इतना आप जानके चलिए इनी सातों के बीच ये दोड़त में 112 आगे बढ़़ रहें लिकिन हमें नीचे से उपर जाना है नीचे से उपर जाना है तो हम क्या लिखेंगे कि एक मीटर बराबर दो यहाँ वन अपान वन करके जीरो बढ़ाते थे ना इसमें ऐसा नहीं होगा इसमें अगर नीचे से उपर जा रहें तो वह नपांच जीरो नहीं करेंगे डारेक्टली जीरो बढ़ाएंगे कि यानि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर समझ में आया ना इस तरह से इसे समझ के चलना है अब आप लोग मुझे इसको देख के बता दीजिए कि एक हेक्टो मीटर में कितना सेंटीमीटर सबसे पहले जो बताएगा हम जान लेंगे उसे समझ में आ गया बताईए एक हेक्टो मीटर में कितना सेंटिमीटर जल्दी करिए सब फिरी है मीट मीट जी सब फिरी है सब मेरी जिन्दगी भी फिरी है बताईए चलिए सब फिरी है हो गया कोई बताएगा निमन नेहा बर्मा बिल्कुल गलत बिल्कुल गलत प्रियंका कुमारी मानबेंद सिंह प्रियंका आपका भी गलत है मानबेंद्र जी का समझना पड़ेगा इन्होंने बहुत सारे जीरो लगाए हैं ठीक है और को यह निमन देखे इफिल यह बोल राता नहीं आता है परिक्षा में यही होता है परिक्षा के पहले सब को लगता है कि मैं आसमान में तीर मार सकता हूँ पर इच्छा होती तब पता चलता है कि मैं तो पेड से आम भी नहीं तोड़ सकता हूँ आईए बताता हूँ देखे हमें हेक्टो मीटर पे चलना है यहां तक आना बिट्टा यहां तक आना बाबू भाईया यहां तक आना है हम यहीं से गिनना सुरू करेंगे या तो फिर यहां से गिने यहां तक आएं लेकिन हम यहां से चलेंगे चलिए एक दो तीन चार इसको नहीं गिनेंगे याद रखना एक दो तीन चार हम चारी स्टेप पार करके आगे गए हैं न तो हम लिखेंगे एक हेक्टो बराबर एक के बाद में चार जीरो लगा देंगे बस ये अंसर हुआ दस हजार सेंटीमीटर होगा एक हेक्टो मिटर में दस हजार सेंटीमीटर पताई ये जल्दी करिए अच्छा तो आप इतने खतरनाख है मैंने reply दे दिया वा कि आज तक कोई टीचर आपको reply नहीं किया था मुझे नहीं पता था नहीं तो मैंने बोलता फिर भी हो गया तो चलें आप लोग कर लोगे मुझे पूरा उमीद है कि आप सब कुछ कर लोगे तो एक ठीयाओर बतादो फिर इसे में लगे हाथ इसे में लगे हाथ एक ठीयाओर बतादो फिर चलें खतम करें कि एक किलो मीटर में कितना मिली मीटर एक किलो मीटर में कितना मिली मीटर पताए जल्दी करिए कितना सुन रहेगा यही बतादो बस देखिए हमारी तरफ से हमने पूरी कोशिस किया कि आपको पूरा कंसेप्ट पूरा निचोड बता दूँ लेकिन जो लोग नहीं समझना चाहते उनके बगवानी मालिक है जिन लोगों को अपने दिल में ये बसा के रखें मुझे सब आता है सब आता है वही फेलोते है इंसान को कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि मुझे सब आता है जिसने कहा मुझे सब आता है उसे कुछ नहीं आता है ममता साकेत गलत है नेहा बर्मा ठीक है नेहा जी बहुत अच्छे लग तो रहा कि आपका सही है राधा देवी ठीक है मैंने ये पूछा कि एक किलो मीटर में कितना मिली मीटर मिली मीटर जो है सबसे छोटी काई होती है अगर मैं आपको थोड़ा सा बताऊं पता नहीं दिखाएगा कि नहीं ये इसकल देख रहे हो कैमरा में घुज जाओं का इसको लेकर दिख रहा है ना देखे इसमें बहुत सारे आप लोग के पास पत्री होगी आप देख लीजेगा मैं थोड़ा सा बता देता हूं उसके बाद बंद करेंगे इसमें देखे बड़ी बड़ी गिंती लिखी होती है एक दो तीन चार पांचे साथ आठ इस तीस तक है क्योंकि एक फिट की है तो यह 30 सेंटीमीटर लंबी है मतलब एक फिट की जिसे बोलता है 30 सेंटीमीटर अभी फिट गज यह सब मैं नहीं बता रहा हूं वो सब अलग ही काई है ठीक है फिट और गज यह आपने सुना होगा कुछ चीजों को नापने के लिए फिट में यूज करते हैं इंच में यूज करते हैं तो यह बहुत बड़ी कहानी है सब अलग अलग जाती-पर-जाती के हैं बाकी काम एक है सब का कि मीटर में भी हम कोई चीज न आपिते ही है इंच फिट घज में भी नापिते ही है लेकिन आलाग वस्तुऊं का आलाग मतलब शिश्टा में बताएंगे बाद में तो Le yapt a फैसलियो एक दम छोटा-छोटा उता होता फो सतिमेटर होता है ठीक है आप बाकि होती बस ML का मतलब ही जान लो ठीक है तो यही ML है एक दम छुटका वाला समझ रहे ना आप लोग मैंने कुछ जाद है जूम कर दिया लग रहा है तो मैं फिलहाल के लिए आपको बता दूं जो बताने वाला था बाकी बात हैं हो गई पूरी हां तो मैं यह बता रहा था देखिए यहां से गिनना सुरू करेंगे वन टू यह थ्री यह फोर यह फाइव यह शिक्स छे जीरो रहेगा शे जीरो रहेगा पांच जीरो में एक ल 500,000 helemaal यह फिर हमा ऐसे भी कह सकते है एक किमेटर में वन मिलियन मेल आप जानते हो कि नहीं को दफ लाक को एक मिलियन कहा जाता है इंटरनेफनल नंबर सिस्टम में शीटम में मैंने पढ़ाया है रं नहीं इंडियन और 화णिण और इंटरनेफनल नंबर सिस्टम पढ़ाया है ना ठीक है तो एक ठीयज़ बता दो कर पढ़ाया तुसरी दम पे लगी हाथ बताई का ये के लिखा है ना इसे indian number system में लिखेंगे तो BILL लगेगा 100,000 के बाद मैंने k लगाया है तो ये वास्तों में है क्या बताईए योगेंन सिंग görünthe do you Hey १िये इंदिन ओटी युट्व पर सोवार मंगलवर बुद्वार सिन दिन रेगूलर होती है मंटे तूजडे और बेड्डेश ड स्जे को बागी 3 दिन हीजन चलता है ठीक है होती तो हर दिन छवो दिन है साथो दिन लेकिन regular तीन दिन पढ़ाया जाता है तीन दिन दिविजन होता है तो शोमवार मंगलवार और बुधवार को नई कलाश चलती है नहा बर्मा का गलत है गोबिंद यादो का सही है और नरेश ठीक है कोशिश तो आप लोग करी रहें अच्छा है नेहा मिस्रा जी मिस्रा जी बिल्कुल सही है आपका और नेहा बर्मा आपका गलत है भाई देखे नाम एक के हैं लेकिन काम अलग अलग है ना एक लोग का सही एक लोग का गलत